आ चुके हैं अपने Notepad के कंप्लीट लेक्चर के साथ और इस लेक्चर में हम Notepad के थ्योरी भी देख रहे होंगे, प्लस इसके टूल्स जितने भी होंगे वो सारे हम कवर कर रहे होंगे सिंगल लेक्चर के साथ। और इवन लास्ट में हम कुछ प्रोजेक्ट्स भी इसकी इनसाइड बना रहे होंगे। तो extension जो होता है जैसे कि डॉट टी एक्स टी extension होता है, इसी तरह डॉट बी ए टी और बी ए टी बैच फाइल के बेस पे आप कुछ वायरसेस बना सकते हो। इसके थ्रू आप अपने computer को इवन प्रोटेक्ट कर सकते हो और अपने अपने मकसद के लिए यूज़ कर सकते हो, कोई हार्मफुल नहीं होता ये। और इवन हम इसमें देखने भी वाले हैं कि आप इसमें कोड कैसे कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन टू Notepad से। समझते हैं Notepad होता क्या है। तो तीन लाइन में मैंने इसे डिफाइन किया है। Notepad क्या होता है, ये एक इनबिल्ट टूल और फीचर होता और सॉफ्टवेयर और ऐप होता है और हर विंडो में होता है। अगर आप ओल्ड वर्जन की विंडो यूज़ करते हो या लेटेस्ट, जैसे कि विंडो सेवन, विंडो एट और विंडो टेन, इवन इलेवन की इनसाइड भी आपको Notepad मिल जाता। इनबिल्ट मीन्स इसे डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं होती, ये computer में पहले से होता है। अगर आप विंडो यूज़ करते हो तो विंडो के इनसाइड ये पहले से मौजूद है। अच्छा, नेक्स्ट लाइन में कहा जा रहा है कि Notepad एक basic और सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग प्रोग्राम है। टेक्स्ट एडिटिंग मीन्स कि आप इसके ऊपर टेक्स्ट टाइप कर सकते हो और इसमें हम basic लेवल तक जितना भी डॉक्यूमेंट का काम होता है वो हम कर सकते हैं। हाँ, इसमें एडवांस टूल्स नहीं होते, पर basic लेवल पे जितना भी आपका काम होता है, नोट्स वगैरह बनाना, वो हम Notepad के ऊपर आराम से बना सकते हैं। और इवन हम इसे कह रहे होते हैं कि ये कोड एडिटिंग प्रोग्राम भी है। इसके इनसाइड आप एच टी एम एल का कोड कर सकते हो, आप सी एस एस का कोड कर सकते हो, आप जावास्क्रिप्ट का कोड कर सकते हो। तो आप लैंग्वेजेस भी इसके इनसाइड टाइप कर सकते हो। हाँ, एनवायरनमेंट आपको अलग से बनाना होगा। तो इसलिए हम कह रहे होते हैं Notepad एक basic टेक्स्ट एडिटिंग या तो एक basic और सिंपल कोड एडिटिंग प्रोग्राम भी कहलाता है। और नेक्स्ट और लास्ट लाइन में कहा जा रहा मोस्टली हम Notepad को यूज़ करते हैं टाइपिंग के लिए। जाहिर बात है अगर टेक्स्ट एडिटिंग है तो इसके इनसाइड टेक्स्ट टाइप होगा और इसे हम टाइपिंग पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे होते हैं। तो टाइपिंग के बेस पे जो भी आपके काम होंगे, अगर आपके पास एडवांस टूल्स नहीं होते जैसे कि एम एस वर्ड वगैरह, तो आप Notepad से भी अपना काम आराम से ले सकते हो। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आगे हमें बताया जा रहा है Notepad को कैसे आप ओपन कर सकते हो। तो ओपन करने के दो से तीन तरीके मैं आपको बता रहा हूँ, उनके बेस पे आप Notepad को ओपन कर सकते हो। extension क्या होता है, interface क्या होता है, तो computer की तरफ बढ़ते हैं। तो आ चुके हैं हम यहाँ पे डेस्कटॉप की तरफ और आपको यहाँ पे नीचे विंडो बटन और या तो आपको यहाँ पे मिलेगा, बस आपने विंडो बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद Notepad सर्च कर लो और इंटर कर लो, आपके सामने Notepad यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। अच्छा, दूसरा तरीका क्या होगा कि आप यहाँ पे विंडो बटन पे क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद ऑल ऐप्स पे आपने क्लिक करना है और यहाँ से स्क्रॉल करते जाना है। Notepad आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा तो स्क्रॉल करते जाना है, नीचे आपको Notepad मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे ढूंढ सकते हो Notepad को। तो मैं यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ Notepad. Notepad ऊपर आ जाएंगे, यहाँ पे पी में आ जाता है, एम एस पेंट आ जाता है और ऊपर आ जाएंगे यहाँ पे और, और एन के इनसाइड यहाँ पे देख सकते हैं Notepad मिला, क्लिक करोगे Notepad एक दफ़ा फिर ओपन हो जाएगा। और तीसरा तरीका, लास्ट तरीका जो कि विंडो प्लस आर के थ्रू आप यहाँ पे Notepad को run command के बेस पे रन कर सकते हो। तो ये एक run command है और इस run command के इनसाइड हम टाइप कर सकते हैं अपना जो भी कमांड होगा। तो मैं यहाँ पे Notepad के लिए टाइप कर रहा हूँ Notepad और इंटर करते ओके करते Notepad एक दफ़ा फिर ओपन हो जाएगा। समझ आ चुका होगा कि Notepad कैसे हम ओपन कर सकते हैं। जिसे ओपन करोगे तो ये इसका interface होगा। अब इस interface के इनसाइड कुछ चीज़ें जो कि आपको समझने होंगे। यहाँ पे ग्रुप्स होते हैं और हर ग्रुप का अपना नाम होगा। जैसे कि टॉप पे आपको ये वाला एरिया मिल रहा है तो ये टाइटल बार कहलाता। और इसी एरिया के इनसाइड आपको यहाँ पे बताया जा रहा कि ये जो फाइल आपने ओपन की ये अनटाइटल है और इसका कोई नाम नहीं है और इवन ये फाइल अभी तक सेव नहीं है। अगर सेव होगा भी इसका नाम क्या रखा गया है, अनटाइटल रखा गया है। फिलहाल ये सेव नहीं है। अगर हम इसे क्लोज़ करेंगे, कुछ काम करेंगे तो ये ज़रूर क्वेश्चन करेगा कि सबसे पहले ये फाइल सेव कर लो या तो फिर इसे ज़ाया कर लो। देखेंगे आगे। नेक्स्ट आ रहे हैं यहाँ पे ये क्लोज़ के कुछ टैब्स हमारे पास आ रहे होंगे। इसके थ्रू आप टैब्स बंद कर सकते हो, इसके थ्रू ओपन कर सकते हो। आपने यहाँ पे एक और टैब खोला, यहाँ पे क्लिक करने से आप टैब्स को बंद कर सकते हो। तो विंडो 11 का ये फीचर होगा। और आगे आपको यहाँ पे मिल रहे होंगे कैप्शन बटन्स। इन तीन को कैप्शन बटन्स कहा जाता। कैप्शन बटन तीन टाइप्स के होते हैं, एक होगा मिनिमाइज और एक होगा रिस्टोर डाउन और मैक्सिमाइज और लास्ट वन होगा क्लोज। इसे दो नाम क्यों दिए गए, क्लिक करोगे तो ये फुल स्क्रीन भी कर रहा है, वापस सेम बटन पे क्लिक करोगे तो ये रिस्टोर डाउन भी यहाँ पे कर रहा होता है। और नीचे आओगे तो ये आपके पास रहेगा मेन्यू बार, इसे मेन्यू बार कहा जाता। तो क्लिक करोगे यहाँ पे जो तीन चीज़ें आपको मिल रही हैं या तीन ऑप्शन जो आपको दिख रहे हैं, इन्हें हम टैब्स कह रहे होते हैं। आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद इसके इनसाइड गौर करोगे आपको एक लिस्ट मिल जाती। इसे हम ऑप्शंस की और टूल्स की लिस्ट कह रहे होते और इसके इनसाइड आपको ऑप्शन मिल रहे होते। तो एक दफ़ा फिर देख लो, मेन्यू बार, ये था मेन्यू बार। मेन्यू बार के इनसाइड ये होंगे टैब्स, टैब्स पे क्लिक करोगे ये मेन्यू निकल के आ जाती है और मेन्यू के इनसाइड आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल रहे होते। और नेक्स्ट यहाँ पे जहाँ कर्सर ब्लिंक कर रहा उस एरिया को हम यहाँ पे वर्किंग एरिया कह रहे होते। तो ये वर्किंग एरिया होता है। और जैसे ही आप यहाँ पे कुछ चीज़ें टाइप करते हैं, टाइप करने के बाद आपको स्क्रॉल बार मिल जाता, तो नीचे एक स्क्रॉल बार मिल जाएगा आपको। और अगर हम यहाँ पे नीचे की तरफ कंटेंट लिखेंगे तो एक और स्क्रॉल बार आपके सामने आ जाएगा। तो दो दो स्क्रॉल बार आपको यहाँ पे मिल जाएंगे अगर आप कंटेंट लिखते हो तो। एक होगा हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार, ये वन होगा हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार और ये वाला होगा vertical scroll bar. Vertical scroll bar के थ्रू आप ऊपर जाते हो और नीचे स्क्रोलिंग करते हो, और जो हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार है इसके थ्रू आप लेफ्ट और राइट स्क्रोलिंग कर रहे होते हो। तो फिलहाल देख लो, इसके थ्रू मैं ऊपर जा सकता हूँ, नीचे आ सकता हूँ, इसके थ्रू मैं राइट जा सकता हूँ और लेफ्ट जा सकता हूँ। तो ये तब आएगा जब आपका कंटेंट कुछ ज़्यादा हो जाता है और स्क्रीन से बाहर निकल जाता। स्क्रीन से बाहर नहीं मीन्स ये विंडो जो है विंडो से ज़्यादा हो जाता है कंटेंट, तो उस कंटेंट के लिए स्क्रॉल बार्स यहाँ पे इनेबल किए जाते हैं। नीचे देखोगे तो इसे हम स्टेटस बार कह रहे होते हैं और इसमें आपको इंफॉर्मेशन दिया जाता आपके यहाँ पे डॉक्यूमेंट के हवाले से कि Notepad के इनसाइड आपने कितने लाइन टाइप किए, कितने करेक्टर्स टाइप किए और आपका कर्सर कहाँ है और कितने परसेंट जूम है और विंडोज़ के हवाले से बताया जा रहा। इवन आपको यहाँ पे कोड सिस्टम के हवाले से बताया जा रहा कि आपका जो Notepad है वो यहाँ पे कंटेंट को कन्वर्ट करने के लिए कौन सा कोड सिस्टम यूज़ कर रहा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे interface समझ आ चुका होगा। तो ये था Notepad का interface. तो इसमें कुछ चीज़ें थे जैसे कि टाइटल बार था। टाइटल बार यहाँ पे आपको बता रहा था कि आपके फ़ाइल का नाम क्या है, इस वक्त फ़ाइल सेव नहीं है। तो इस फाइल को सेव करने के लिए हम फाइल पे क्लिक करेंगे, सेव एज पे क्लिक करेंगे और इसे लोकेशन देंगे डेस्कटॉप का, कोई भी लोकेशन आप दे सकते हो, नाम और फाइल का नाम हम वन टू थ्री लिख लेते हैं और सेव पे क्लिक करेंगे। इसे अगर मैं क्लोज़ करूँगा तो आपको यहाँ पे एक फ़ाइल दिख रहा होगा। तो अगर हम डबल क्लिक करेंगे इस पर वापस तो ये फाइल इस तरह ओपन होके आ जाएगा और ऊपर देखोगे ये टाइटल बार अब चेंज हो चुका है, one two three dot T X T इसका फाइल आ रहा है। अब टी एक्स टी या डॉट टी एक्स टी होता क्या है इसे समझते हैं। तो डॉट टी एक्स टी एक extension होती है, इसे हम कह रहे होते हैं कि ये एक extension है। और extension क्या होता है? extension और कुछ नहीं, आइडेंटिटी होती है। आइडेंटिटी मीन्स पहचान। तो हर फाइल का अपना पहचान होता है और ये जो आइडेंटिटी या पहचान है ये यूज़ होता है बाय computer. Computer इसे यूज़ करता है, आपका मशीन इसे यूज़ करता है। अब extension computer क्यों यूज़ करता? ताकि ये फाइल्स को पहचान सके और उन्हें मैनेज कर सके और उन्हें मिक्सिंग से बचा सके। जैसे कि अगर हम यहाँ पे इस फाइल को सेव करते हैं तो सेव करने के बाद ज़ाहिर बात इसका ये वाला फाइल निकल के आ जाएगा। तो इसका extension आपको देखना है तो वैसे फ्रंट पे हमें extension इसका दिख रहा है डॉट टी एक्स टी, पर आप राइट क्लिक करोगे, राइट क्लिक करने के बाद आपके सामने प्रॉपर्टीज़ नाम का ऑप्शन आल्ट प्लस इंटर इसका शॉर्टकट क्यों होगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बताया जा रहा कि ये जो फाइल आप इस वक्त ओपन करने जा रहे हैं, जिस पे काम कर रहे हो, उसका extension क्या होगा। तो यहाँ पे हमें बताया जा रहा इसका extension dot T x T है और इस टाइप के फाइल्स कहाँ पे ओपन होंगे, Notepad के इनसाइड ओपन होंगे। तो जाहिर बात है यहाँ पे डॉट टी एक्स टी वाली जो फाइल्स है वो हमेशा Notepad के इनसाइड ही ओपन होते हैं क्योंकि ये टेक्स्ट फाइल होते हैं। अब इसके अलावा अगर हम यहाँ पे विंडो प्लस are और मैं सर्च करता हूँ विनवर्ड, जो मैंने यहाँ पे एम एस वर्ड को इंस्टॉल किया अपने computer में, और इसे ओपन करने के बाद इसके इनसाइड हम कुछ कंटेंट वगैरह लिख लेते हैं और इसके फाइल को मैं यहाँ पे सेव करने जाऊँगा। सेव करने के लिए हम लोकेशन चूज़ करेंगे ब्राउज़ के बाद और डेस्कटॉप लोकेशन दे के इसका नाम भी वन टू थ्री में रख लेता हूँ और फाइल को हम यहाँ से कर लेते हैं सेव। अब सेव करने के बाद इसे हम उसे क्लोज करते हैं, फाइल को सेव करेंगे और रिफ्रेश करेंगे computer को। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे फाइल में गौर कर ले तो यहाँ पे one two three dot D O C X आ रहा है और यहाँ पे one two three dot T X T R. अब ये दोनों फाइल्स अलग कैसे हुए? अब ये दोनों जो फाइल्स हैं वो दोनों आपस में मिक्स क्यों नहीं हुए और ये अलग-अलग कैसे यहाँ पे बने? तो इसका वही सिंपल फंडा है कि computer को इनका extension पता है। तो एम एस वर्ड का यहाँ पे extension क्या है वो computer को पता है, उसके बेस पे वो एम एस वर्ड का फाइल यहाँ पे क्रिएट और मैनेज कर रहा होता है।
और यहाँ पे नीचे आपको टेक्स्ट का फाइल दिख रहा होता है, तो इसका extension computer को पता है। टेक्स्ट वाले फाइल अगर सेव होंगे तो इसको extension dot T X T मिलेगा। एम एस वाले, एम एस वर्ड वाले फाइल्स अगर सेव होंगे तो इसे extension dot D O C X मिलेगा। और इसके बेस पे यहाँ पे जो फाइल्स है वो मैनेज हो रहे होते। अगर extension सिस्टम आप computer से ख़त्म कर लेते हो तो जो भी फाइल आप सेव करोगे बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा आपने कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ किया, और वो फाइल पता नहीं computer किस नाम में और किस extension में वो सेव कर रहा होगा और कैसे वो मैनेज कर रहा होगा। तो extension सिस्टम सिंपल होता है कि ये आपके computer का जो भी फाइल्स होंगे, आपके सॉफ्टवेयर्स के जितने भी फाइल्स होंगे उनको मैनेज करने में हेल्प कर रहा होता है computer का। तो extension सिस्टम और कुछ नहीं, ये एक आइडेंटिटी होती है computer की और वो आइडेंटिटी computer यूज़ करता है ताकि वो फाइल्स को मैनेज कर सके और मिक्सिंग से बचा सके। तो जब भी आपके फाइल्स एक दूसरे में मिक्स नहीं हो रहे और मिक्सिंग से बच रहे तो समझ ले computer वहाँ पे extension सिस्टम का यूज़ करके उन फाइल्स को अरेंज और तरतीब दे रहा होता है। तो extension आपको समझ आ चुका होगा और interface भी आपको समझ आ चुका होगा, रन कैसे होता है Notepad वो भी आपको समझ आ चुका होगा। तो यहाँ पे टूल्स की तरफ बढ़ते हैं, computer के टूल्स। तो पहला टैब आपको यहाँ पे मिल रहा होगा फाइल के नाम का, तो आप इस पर क्लिक करोगे। इसके इनसाइड ढेर सारे टूल्स है, स्टेप बाय स्टेप इनको समझते हैं। तो पहला टूल यहाँ पे आ रहा है न्यू टैब को ओपन करना। तो जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको नया टैब दे रहा होता है और सेम ये बटन जो काम कर रहा है वो सेम काम आप यहाँ पे इस प्लस बटन के थ्रू भी कर सकते हो। ये फीचर आपको विंडो 11 दे रहा है। तो नया फाइल नया विंडो में ओपन नहीं हो रहा, आपको सेम विंडो में मिल रहा है ताकि ज़्यादा विंडोज़ ओपन ना हो और यहाँ पे चीज़ें ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो। तो ये सिंगल विंडो के इनसाइड आपको मल्टीपल फाइल्स का ऑप्शन दे रहा है कि आप एक फ़ाइल बना लो, दो बना लो, तीन बना लो, पर हमेशा जितने भी फाइल्स बनाओगे वो सेम विंडो के इनसाइड क्रिएट हो रहे होंगे। अगर आप चाहते हो मुझे अलग सा फाइल बनाना है तो इन फाइल्स को आप अलग भी कर सकते हो। इस तरह लेफ्ट क्लिक पकड़ के रखो, जैसे कि मैंने क्या किया यहाँ पे लेफ्ट क्लिक पकड़ के रखा, इसके जो टाइटल बार होगा इस पर लेफ्ट क्लिक पकड़ के रखो, खींच लो, इसे बाहर निकालोगे तो देख लो यहाँ पे एक वो जो विंडो थी वो इससे अनडॉक हो गई और अलग हो गई। तो कुछ इस तरह से आप जो भी विंडो यहाँ पे बनाओगे उन्हें अलग भी कर सकते हो, कुछ इस तरह से। आगे अगर आप चाहते हो मुझे नया विंडो चाहिए, वो इसमें मिक्स नहीं करना, अलग चाहिए, तो आप फाइल पे क्लिक कर लें और यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन होगा new window, control shift N इसका शॉर्टकट की होगी, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नया विंडो आपको ओपन होके मिल जाएगा। तो नया फाइल चाहिए तो आप यहाँ पे क्लिक कर लो, ये नया फाइल आपको दे देगा पर सेम विंडो के इनसाइड। अगर आप चाहते हो नया फाइल चाहिए, मुझे अलग से विंडो में चाहिए, तो आप यहाँ पे क्लिक कर लो, आपको नया फाइल भी मिलेगा और वो एक अलग और सेपरेट विंडो में आपको मिल रहा होगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे फाइल के इनसाइड ओपन, तो इसके थ्रू आप पुराने फाइल्स ओपन कर सकते हो, जो भी फाइल्स आपने सेव किए होंगे। हर ऑप्शन के आगे यहाँ पे शॉर्टकट कीज़ भी लिखे गए हैं, इनको भी आप एक दफ़ा ज़रूर चेकआउट किया करो। फिलहाल हम यहाँ पे ऑप्शन के साथ जा रहे होंगे जिसका नाम होगा ओपन। ओपन मीन जो पुराने फाइल्स हैं उनको ओपन करना इस वाले विंडो में, या तो Notepad के इनसाइड पुराने फाइल्स को ओपन करना जो फाइल्स आपने पहले सेव किए हो। जैसे हम इसे क्लोज़ करेंगे, वापस यहाँ से Notepad या तो फिर विंडो प्लस are से Notepad को आप रन कर लो। रन करने के बाद इसमें बैकअप अभी तक आपका पड़ा है। अगर हम यहाँ पे इसे क्लोज़ कर ले तो फिलहाल वो जो पुराना फाइल था वो यहाँ पे क्लोज़ हो चुका है। ये वाला फाइल मुझे यहाँ पे ओपन करना है, वापस इस पर मज़ीद काम करना है, तो फाइल ओपन पे क्लिक करेंगे और ये फाइल जहाँ पे भी पड़ा होगा उस लोकेशन पे आपने जाना है, फाइल को सिलेक्ट करना है, ओपन पे क्लिक करना है, तो फाइल यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। अच्छा, एक तरीका ये रहेगा। दूसरा तरीका, आप फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। इस तरह उठा के drag and drop, drag and drop करोगे तब भी ये फाइल कुछ इस तरह से ओपन होके आपके सामने आ जाएगा। तो आपने यहाँ पे ये सीखा कि जो फाइल्स आपने सेव किए हैं उनको ओपन कैसे किया जा सकता है यूजिंग ओपन ऑप्शन। अच्छा, आगे बढ़ते नेक्स्ट आ रहा है सेव करना। तो अगर आप यहाँ पे कुछ काम कर लेते हो, जैसे मैंने यहाँ पे कुछ भी लिखा और लिखने के बाद मुझे ये काम सेव करना है, तो फाइल पे क्लिक करेंगे, सेव पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे डेस्कटॉप लोकेशन दे दें या तो कोई भी लोकेशन दे दें। हम यहाँ पे ट्रिपल वन के नाम से इस फाइल को सेव करते हैं, तो मैं यहाँ पे ट्रिपल वन लिखूँगा, लोकेशन डेस्कटॉप दूंगा और कुछ भी चेंज नहीं करना, सेव पे आपने क्लिक कर लेना है। और अगर आप इसे क्लोज़ भी करोगे, एक दफ़ा रिफ़्रेश मार लो अपने डेस्कटॉप को, तो सेव किया गया फाइल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब इसे वापस ओपन करना है तो डबल क्लिक कर लो, ये फाइल वापस Notepad के इनसाइड ओपन हो जाएगा। और नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा होगा यहाँ पे सेव एज, और सेव एज और सेव दोनों में फ़र्क क्या होगा। सेव का काम क्या है कि एक दफ़ा ये वाला जो फाइल है जिस पे आपने काम किया उसको सेव करना, तो आपने एक दफ़ा सेव कर लिया। अब नेक्स्ट आप इसमें जो भी चेंज करोगे, नया काम करोगे, उस काम को सेम फाइल में सेव करना, वापस आप उसके लिए यही सेम ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। पर अगर आप चाह रहे हैं कि मुझे यहाँ पे जो भी नया काम करना है, जिस-, जैसे मैंने यहाँ पे ये नया काम कर लिया, ऊपर आपको यहाँ पे डॉट दिख रहा होगा, इस डॉट का मतलब है ये फाइल अभी तक सेव नहीं है, तो हम फाइल पे क्लिक करेंगे, या तो कंट्रोल एस या तो ये ऑप्शन यूज़ कर लो और ये फाइल सेव हो जाएगा और वो डॉट यहाँ से चला गया। अब जो भी आपने चेंज किया वो इस फाइल में जाके सेव हो चुका है और ये फाइल यही यहाँ पे इस वक्त ओपन है। अच्छा, अगर आप यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में कुछ लिखते हो और आप चाह रहे हैं ये वाला जो नया काम है ये मुझे सेम फाइल के इनसाइड सेव नहीं करना, इस पूरे काम के लिए अब एक नया डॉक्यूमेंट और एक नया टेक्स्ट फाइल चाहिए, तो आप फाइल पे क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद सेव एज पे क्लिक करोगे, सेव पे क्लिक करोगे तो ये चेंज सेम फाइल के इनसाइड सेव हो जाएगा। मुझे सेम फाइल में नहीं चाहिए, एक नया फाइल क्रिएट करना है तो सेव एज और डेस्कटॉप लोकेशन या कोई भी लोकेशन, और मैं यहाँ पे इसको नाम दे देता हूँ ट्रिपल टू। सेव पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद रिफ़्रेश कर लो एक दफ़ा डेस्कटॉप को, आपके सामने फाइल आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप फाइल के इनसाइड जाके सेव का ऑप्शन यूज़ कर सकते हो और save as, save as means कि सेम फाइल को आप बार बार सेव कर सकते हो अलग अलग फाइल्स में, और इसके लिए मल्टीपल फाइल्स क्रिएट कर सकते हो। सेव मीन्स सेम फाइल के इनसाइड सिर्फ चेंजेस को सेव करना या तो फर्स्ट टाइम फाइल को सेव करना। समझ आ चुका होगा ये दोनों ऑप्शन। आगे आ रहा है सेव ऑल। अब सेव ऑल का काम क्या है, अभी भी आप कहोगे कि ये जितना भी काम था ये तो इसमें जाके सेव हो चुका होगा, डबल क्लिक कर लो, बिल्कुल ये सेव हो चुका है। पर अगर आप यहाँ पे नया टैब ओपन करते हैं और इसमें कोई काम करते हैं, फिर नया टैब ओपन करते हैं, इसमें कुछ काम कर लेते हैं। अब अगर आप चाह रहे हैं कि ये फाइल, ये फाइल, ये फाइल, ये तीन के तीन टैब्स और तीन के तीन फाइल्स मुझे एक साथ ही सेव करना है, तो फाइल पे क्लिक करोगे, और सेव ऑल ऑप्शन का यूज़ करोगे। सेव पे क्लिक करोगे तो सिर्फ ये वाला जो टैब होगा, जो फाइल होगा, वही सेव होगा इसके थ्रू। अच्छा, सेव एज, सेव एज भी यही फाइल सेव करके दे देगा, पर मल्टीपल टाइम सेम फाइल को आप बार बार सेव कर सकते हो यूजिंग सेव एज। और सेव में नेक्स्ट ऑप्शन जो आ रहा है save all, save all means ये तीन के तीन टैब्स जो ओपन है इसमें जो सेव नहीं है उनको भी सेव करना और सबको सेव करना। अब फाइल पे क्लिक कर लो, सेव ऑल पे क्लिक कर लो, लोकेशन आपको देना होगा तो डेस्कटॉप लोकेशन में दूंगा और वन नाम से ये फाइल हम यहाँ पे सेव कर रहे होंगे। अब सेव करने के बाद ये वापस लोड करके आपको वापस डेस्कटॉप दे देगा, ये वापस लोड करके आपको वापस विंडो दे देगा। और फिर कहा जा रहा है कि ये जो दूसरा फाइल है इसे भी सेव कर लो, तो हम टू नाम दे देते हैं यहाँ पे, इस फाइल को भी हम सेव करेंगे। तो अब यहाँ पे तीन के तीन फाइल्स इसने सेव कर ली और यहाँ पे तीनों के extension और नाम आ चुके और फाइल्स आ चुके। तो कुछ इस तरह से आप सेव ऑल ऑप्शन के थ्रू जितने भी आपने फाइल ओपन किए होंगे उन सबको एक साथ ही सेव कर सकते हो using save all option. Next आ रहा है पेज सेटअप। कब काम आएगा? जब आप यहाँ पे जो भी चीज़ें लिख चुके हो उन्हें प्रिंट करने लगोगे तो उससे पहले आपको सेटअप करना होगा। अब प्रिंटिंग से पहले सेटअप क्यों नीड है और क्यों ज़रूरी है, वजह तो मान ले आपने यहाँ पे जो भी काम किया वो एक ऐसे पेज पे है जिसके डायमेंशन कम है, पर आपने प्रिंटर लिया, प्रिंटर के इनसाइड आपने कुछ पेज रखा और वो पेज इस पेज से बड़ा है या तो फिर छोटा है। तो अगर आप काम कर रहे हो छोटे और स्मॉल पेज पे, स्मॉल पेज पे आप काम कर रहे हो और यहाँ पे लार्ज पेज पे या तो बड़े पेज पे आप चीज़ों को प्रिंट कर रहे हो, तो ज़ाहिर बात है डेटा मिसप्रिंट हो जाएगी। तो जैसे डेटा आपने सोचा होगा उसी तरह नहीं निकलेगा। तो इसलिए पेज सेटअप ज़रूरी होता। तो साइडों में गैप कितना देना है, ऊपर क्या हर पेज पे प्रिंट करना है, नीचे क्या हर पेज पे प्रिंट करना है, ये सारी चीज़ें पेज सेटअप के इनसाइड होते हैं। तो प्रिंट करने से पहले ज़रूरी होता फाइल के इनसाइड जाना है, पेज सेटअप करना है। पेज सेटअप पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे। सबसे पहले पेपर चूज़ करना और इस साइड पे आपको प्रीव्यू दिख रही होती है कि आपने जो सेटिंग की है उसके बदले आपका पेज इस वक्त कैसे दिख रहा है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे ओरिएंटेशन चूज़ करना, आपने लैंडस्केप में प्रिंट करना है या पोर्ट्रेट में। और नेक्स्ट आ रहा है मार्जिन्स यहाँ पे, और बॉटम में आ रहा होगा यहाँ पे हेडर एंड फुटर। समझते हैं स्टेप बाय स्टेप। पहला पेपर चूज़ करना, तो अलग-अलग टाइप के कागज़ होते हैं जिनके ऊपर आप प्रिंट निकालते हो। लेटर होता है, लेटर नाम का कागज़ होता है, ए फोर नाम का कागज़ होता है, इसी तरह ए थ्री नाम का कागज़ होता है, ए फाइव नाम का कागज़ होता है, लीगल होता है और चलते जाए। अब आपने जिस कागज़ के ऊपर डेटा प्रिंट करना है या बाज़ार से जो भी कागज़ आपने लाया होगा उसका नाम होता है, और उसका नाम होता है सिंपल जो भी कागज़ आपने प्रिंटर में रखा है उसका नाम आपने यहाँ से चूज़ करना है, ताकि जितना वो कागज़ है उसका जो भी साइज़ होगा यहाँ पे आपके फ़ाइल के लिए भी सेम साइज़ चूज़ किया जाए।
तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डिफरेंट टाइप के यहाँ पे आपको कागज़ मिल रहे होंगे, पेपर मिल रहे होंगे। इसमें से आप चूज़ कर लो, जैसे कि ज़्यादा फेमस होता है ए फोर, हर फोटो स्टेट वाले के पास ए फोर कागज़ होता है तो ए फोर ज़्यादा फेमस है। तो मैक्सिमम टाइम आपके जो बुक्स होंगे वो भी ए फोर के ऊपर ही प्रिंट होकर आपको मिल रहे होते। तो हम ए फोर पे क्लिक करेंगे। तो इस वक्त हमने यहाँ पे साइज़ और पेपर क्या उठाया, ए फोर। अब ए फोर इसलिए मैंने चूज़ किया क्योंकि ये फेमस है और मान लें मैं भी अगर इन फ्यूचर प्रिंट निकालूंगा तो मैं ए फोर के ऊपर ही प्रिंट निकालूंगा। बाकी आप जो भी कागज़ बाई करते हैं बाज़ार से, सिंपल उस कागज़ को यहाँ से और उस पेपर को यहाँ से चूज़ कर लो। नेक्स्ट आ रहा होगा यहाँ पे सोर्स, तो सोर्स को आपने इसी तरह ही रहने देना है ऑटो पे। और नेक्स्ट आ रहा होगा यहाँ पे साइड पे ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन मीन्स कि अगर आपका कागज़ कुछ इस तरह से आ रहा है तो उसके ऊपर जो डेटा है वो आपको इस तरह प्रिंट करना है। अगर इस तरह प्रिंट करना है तब भी ठीक है, या तो फिर आप डेटा को इस तरह भी प्रिंट कर सकते हो। तो ये होता है लैंडस्केप। इसका मतलब कागज़ यहाँ पे पोर्ट्रेट है और अगर हम इस तरह करते हैं तो ये कागज़ लैंडस्केप में कन्वर्ट हो जाएगा। लैंडस्केप में विड्थ ज़्यादा होता है, पोर्ट्रेट में हाइट ज़्यादा होता है। तो इस वक्त आप वही यहाँ पे चूज़ करोगे तो इस वक्त हमारा जो कागज़ है वो यहाँ पे आ रहा होगा कौन से मोड में, पोर्ट्रेट मोड में। तो मुझे पोर्ट्रेट नहीं लैंडस्केप चाहिए। मान लो मेरा यहाँ पे जो डेटा है उसका विड्थ ज़्यादा है तो हम लैंडस्केप पे क्लिक करेंगे तो ये लैंडस्केप में कन्वर्ट हो जाएगा। बाकी आपको जो भी चूज़ करना है यहाँ पे अपने लिहाज से यहाँ पे चूज़ कर सकते हो, जैसे भी आपको डेटा प्रिंट करना हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे मार्जिन्स। मार्जिन मीन्स ये साइडों पे जो कुछ गैप आपको दिख रहा होगा, ये गैप मार्जिन्स कहलाता। तो इनको कम करना है या ज़्यादा करना है उसके लिए आप मार्जिन चूज़ कर सकते हो। मार्जिन का और कुछ मतलब नहीं होता। मार्जिन मीन्स कि आपका जो कागज़ है उसकी इन साइड जो आप यहाँ पे डेटा को बॉर्डर से दूर रखना चाहते हो, पेपर ख़त्म होने से दूर रखना चाहते हो, जैसे पेपर इस पॉइंट पे ख़त्म हो रहा है तो आप कितना दूर रखना चाहते हो पेपर के बॉर्डर और कंटेंट के बीच में गैप, वो मार्जिन्स कहलाता। इसी तरह टॉप से भी होता है, लेफ्ट से होता है, राइट से होता है और बॉटम से होता है। तो चार साइडों से आपको मार्जिन्स मिल रहे होते हैं। कॉपी के ऊपर जो लाइंस आप लगाते हो उन लाइंस को हम मार्जिन्स ही कह रहे होते हैं। जैसे आप लाइन लगाते हो, आप कह रहे होते हैं कि मैं यहाँ पे जो भी काम करूँगा या करूँगी वो इस लाइन से आगे मुझे नहीं लेके जाना। पर फिर भी आप कभी-कभी रूल्स को ब्रेक कर लेते हो, बाहर निकल जाते हो इस लाइन से। पर सॉफ्टवेयर हमेशा स्ट्रिक्टली यहाँ पे रूल्स को फॉलो कर रहा होता, तो जो भी रूल्स उसे मिलते हैं उसी के बेस पे वो चीज़ों को प्रिंट कर रहा होता है। तो इस वक्त जो मार्जिन्स है लेफ़्ट और राइट से वन वन इंचज़ का है और बॉटम और टॉप से ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव इंचज़ का है। तो आप यहाँ पे इन्हें चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिखूँगा फोर और यहाँ से पोर्ट्रेट हम चूज़ कर लेंगे। तो इस वक्त देख लो, तो इस वक्त हमने लेफ़्ट साइड के जो मार्जिन है वो चार इंचज़ कर लिए, तो यहाँ पे चार इंचज़ के मार्जिन हमें मिल रहे होंगे और डेटा कुछ इस तरह से प्रिंट हो जाएगा। इसी तरह आप टॉप से मार्जिन दे सकते हो, लेफ्ट से दे सकते हो, राइट से दे सकते हो। कुछ लोग इस तरह डेटा को प्रिंट करके यही कहेंगे कि मेरा यहाँ पे जो प्रिंटर है वो मिसप्रिंट कर रहा है। मिसप्रिंट नहीं कर रहा, आपका यहाँ पे सेटिंग गलत है, सेटिंग को ठीक कर लो। तो यहाँ पे आप सेटिंग पर ठीक कर सकते हो, आपको जितने भी मार्जिन चाहिए होंगे आप अपने हिसाब से यहाँ पे मार्जिन दे सकते हो। तो अगर मार्जिन ज़्यादा बढ़ाओगे तो ज़ाहिर बात है आपका कंटेंट बिल्कुल ख़राब दिखेगा। तो इस वक्त हर साइड से हमने मार्जिन बढ़ाए और कंटेंट पूरे पेज के ऊपर सिर्फ इतना ही प्रिंट होगा, बाकी पेज खाली रहेगा।
तो आपको मार्जिन अपने हिसाब से रखना है, ज़ीरो रखोगे तो ज़ीरो भी रख सकते हो मार्जिन्स को, आप कुछ इस तरह से ज़ीरो रखना चाहते हो। ऊपर वो कुछ मार्जिन ऐड कर लेता है ताकि डेटा आपका मिसप्रिंट ना हो जाए। और बॉटम में आपको यहाँ पे मजीद कुछ ऑप्शंस मिल रहे होंगे, जैसे कि हेडर एंड फुटर। हेडर और फुटर का काम क्या होगा वो समझते हैं। तो मान लें आपका जो डेटा है वो चार पेजेस पे प्रिंट हो रहा है, पाँच पेजेस पे प्रिंट हो रहा है, या तो मल्टी पेजेस पे प्रिंट हो रहा है। तो आपका जो डेटा है वो मल्टी पेजेस पे प्रिंट हो रहा है, तो आपने यहाँ पे जो भी लिखा है वो एक पेज, दो पेज, तीन पेज, चार पेज, मल्टीपल पेजेस पे प्रिंट हो रहा है। पर आप चाह रहे हैं कि मुझे यहाँ पे अपना जो लोगो है या टाइटल है या कॉन्टैक्ट नंबर है जो भी हो वो आपको हर पेज पे प्रिंट करना है। तो डायरेक्ट अगर आप यहाँ पे लिखोगे वो सिर्फ एक ही पेज पे प्रिंट होगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँगा NaseebCodeStudio, मैंने यहाँ पे लिखा NaseebCodeStudio, तो अगर मैं प्रिंट करूँगा तो जाहिर बात है ये सिर्फ फर्स्ट पेज के ऊपर ही प्रिंट होगा। तो मैं चाह रहा हूँ ये NaseebCodeStudio अगर मेरा डेटा दस पेजेस पे प्रिंट हो रहा है, सौ पेजेस पे प्रिंट हो रहा है, तो सौ के सौ पेजेस पे मुझे NaseebCodeStudio को प्रिंट करना है। तो फिर ये करेक्ट लोकेशन नहीं होगा, आप इसे उठा लें, कंट्रोल एक्स कट कर लें। कट क्या होता है अभी आप एडिट टैब में पढ़ने वाले हो। और हमने जाना था फाइल के इनसाइड पेज सेटअप पे क्लिक करना था। पेज सेटअप पे क्लिक करने के बाद यहाँ से हमने चूज़ करना है हेडर को या तो फुटर को। हेडर और फुटर क्या होगा, हेडर मीन्स टॉप हिस्सा पेज का, फुटर मीन्स बॉटम हिस्सा पेज का। टॉप हिस्से पे जो भी चीज़ें आपको रिपीट करना है वो हेडर में लिखो। Bottom footer, footer means bottom of the page, तो पेज के हर पेज के बॉटम में जो भी चीज़ें आपको बार बार रिपीट करना है वो आप फुटर में लिख सकते हो। तो ये सिंपल कंसेप्ट होता है। तो जो भी चीज़ें आपको हर पेज पे रिपीट करना, यही दो लोकेशन होते हैं। आप या तो हेडर में उसे लिख ले या तो फुटर में। हेडर से टॉप पे आएगा, फुटर से बॉटम में आएगा। तो मान लो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ NaseebCodeStudio और टैब की प्रेस करेंगे तो हम फुटर वाले सेक्शन में चले जाएंगे और यहाँ पे मैं अपना जीमेल मेंशन कर लेता हूँ, जैसे कि Naseeb Khan dot contact dot me at the rate of Gmail dot com. तो अब क्या होगा, जितने भी पेजेस पे हमारा डेटा प्रिंट होगा, सौ पेजेस पे प्रिंट होगा डेटा, तो सौ के सौ पेजेस पे ये दोनों चीज़ें होंगे। पर हाँ, कुछ सेटअप आपको मजीद करना होगा। वो सेटअप क्या होगा, जैसे अगर आपको हेडर में NaseebCodeStudio प्रिंट करना है तो यहाँ पे कुछ जगह छोड़ना होगा। ख़त्म करोगे तो ये मिसप्रिंट कर लेगा आपका डेटा को और NaseebCodeStudio आएगा और उसके ऊपर कुछ मजीद डेटा आएगा, तो ये कुछ इस तरह से मिक्स हो जाएगा, जो कि बैड प्रैक्टिस और आपका पूरा डॉक्यूमेंट ज़ाया हो जाएगा। इसलिए जो भी हेडर एंड फुटर में आपने लिखा है उनके लिए यहाँ पे मार्जिन में जगह छोड़ना है। तो इस वक्त यहाँ पे थोड़ा जगह छोड़ा गया है, ऊपर भी छोड़ा गया है, पर अगर आप टॉप को ज़ीरो कर लेते हो और बॉटम को भी ज़ीरो कर लेते हो तो हेडर एंड फुटर इस टेक्स्ट के ऊपर ही प्रिंट होगा, जिससे ना ही टेक्स्ट पढ़ पाओगे ना ही हेडर एंड फुटर। जिसलिए यहाँ पे जो हेडर एंड फुटर होंगे उनके लिए आपने मार्जिन और कुछ जगह छोड़ना है, ठीक है। तो आपको समझ आ चुका होगा यहाँ पे कि हम पेज को कैसे सेटअप कर सकते हैं। आपको पेपर चूज़ करना होता है पहले, उसके बाद ओरिएंटेशन चूज़ करना है, लैंडस्केप में प्रिंट करना है, पोर्ट्रेट में प्रिंट करना है, मार्जिन्स कितना रखना है, साइडों से गैप कितना रखना है, और नेक्स्ट और लास्ट यहाँ पे आ रहा था हेडर एंड फुटर, उसके बेस पे आप डेटा को हर पेज पे प्रिंट कर सकते हो। पर ये सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग प्रोग्राम है, इसमें हर चीज़ आपको अभी रिजल्ट नहीं मिलता, जब आप प्रिंट करोगे तब आपको रिजल्ट मिलेगा। लेकिन प्रिंटिंग के लिए हम ज़्यादातर वर्ड को यूज़ करते हैं, एम एस वर्ड को यूज़ करते, तो शायद ही आप इसके ऊपर ये चीज़ें प्रिंट करना चाहो, क्योंकि उसमें एडवांस टूल्स होते हैं और इसमें बेसिक टूल्स है। बाकी इनपुट वैल्यूज़, तो अगर आप इसके हवाले से मज़ीद इन्फो चाहते हो तो आप इस पर क्लिक कर लोगे और ये लेके जाएगा आपको ब्राउज़र की तरफ। और अगर नेट होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो फिर आप भी यहाँ पे मेरी तरह ये गेम स्टार्ट कर लो और ये गेम खेलो। फिलहाल यहाँ पे मैं इसे क्लोज़ करूँगा और जब सेटअप हो गया ओके पे क्लिक कर लो तो ये विंडो सेट है और आपने सिर्फ प्रिंटर अटैच करना है, फाइल पे क्लिक करना है, प्रिंट पे क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद अपना प्रिंटर चूज़ कर लो और ये फिर बता रहा है लैंडस्केप या पोर्ट्रेट, कैसे कंटेंट को प्रिंट करना है। No preview, simple text editing program है, इसलिए ये प्रीव्यू नहीं दे रहा आपको कि आपके पेज के ऊपर कंटेंट कैसे प्रिंट होगा। और इवन आपको ये तक ना बताया जाता कि आपका ये जो डेटा है ये सिंगल पेज पे प्रिंट होगा या मल्टी। फिलहाल तो ज़ाहिर है ये सिंगल पेज पे प्रिंट होगा क्योंकि कंटेंट बहुत ही कम है, पर अगर ये ज़्यादा होगा तो ज़्यादा मीन्स आपका जो वर्किंग एरिया है वो कुछ स्प्रेड है और फैला हुआ है। तो कंट्रोल सी कॉपी करेंगे इसे, अगर मैं कंट्रोल वी पेस्ट करूँगा मल्टी टाइम और कंट्रोल वी इस तरह पेस्ट करूँगा इसे, और पेस्ट करने के बाद अब यहाँ पे देख लो हमारा जो कंटेंट है वो ज़्यादा हो चुका है, पर अभी तक हमें पता नहीं चल रहा कि हमारा जो कंटेंट है वो कितने पेजेस के ऊपर प्रिंट होगा, क्योंकि सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग प्रोग्राम सिर्फ आपको टेक्स्ट में हेल्प करता है, एडवांस टूल्स नहीं देता। तो एडवांस टूल्स के लिए आपको एम एस वर्ड जैसे या ऑफिस जैसे सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करना होगा, वो हम आगे पढ़ रहे होंगे। फिलहाल अब फाइल पे क्लिक करोगे, प्रिंट पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद प्रिंट में बता दो कि आपको कितने कॉपीज़ इसके निकालने हैं, कितने पुट स्टेट निकालने हैं, वो आप यहाँ पे बताओगे। तो आप पुट स्टेट बताओगे, कम और ज़्यादा कर सकते हो। और नेक्स्ट जैसे ही मोर सेटिंग पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे मज़ीद सेटिंग्स मिल रहे होंगे, इस पर आप क्लिक करोगे, यहाँ पे और भी इसकी सेटिंग्स हैं, कब समझेंगे, एम एस वर्ड में समझेंगे, एडवांस टॉपिक्स इसके आएंगे, आप आगे इसे समझ रहे होंगे इन डेप्थ। फिलहाल अब जितना भी डेटा आपने यहाँ पे लिखा होगा उनको प्रिंट करने के लिए पेज सेटअप करना था पहले, पर जैसे ही पेज सेटअप हुआ उनको प्रिंट करने के लिए प्रिंट पे आपको क्लिक करना था। प्रिंटर अटैच करोगे तभी प्रिंट होगा, और जैसे ही प्रिंटर अटैच कर लिए इसके बाद प्रिंटर अपना यहाँ से चूज़ कर लो, और इसके बाद आपको डेटा पोर्ट्रेट या लैंडस्केप, और डेटा कितने पेजेस पे चाहिए, एक पेज पे एक। अब यहाँ पे कॉपीज़ आप बता सकते हो कि अगर डेटा 10 पेजेस का होगा, डेटा 10 पेजेस का होगा तो हर पेज का कितने कॉपीज़ आपको निकालने हैं वो आप यहाँ पे बता सकते हो। और नेक्स्ट आप सिंपल यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करोगे, इसके और भी सेटिंग्स है, ये हम आगे पढ़ रहे होंगे जब आप एम एस वर्ड को स्टार्ट करोगे। एम एस वर्ड में आपको प्रीव्यू भी मिल जाता है और वहाँ पे एडवांस टूल्स होते हैं, ये सारी चीज़ें हम उसकी इनसाइड समझ रहे होंगे। फिलहाल बेसिक्स हमने यहाँ पे चीज़ें कवर कर ली और समझ लिए। आपको सिंपल यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करना है तो प्रिंटर अटैच है, ये डेटा आपके सामने प्रिंट हो जाएगा। अब फाइल पे क्लिक करने से आगे भी आपको मजीद तीन ऑप्शंस मिल रहे होंगे और ये क्लोजिंग के होते हैं। पहला ऑप्शन आपको यहाँ पे बताया जा रहा है क्लोज करना पर किस चीज़ को, टैब को, जिस टैब पे आप काम कर रहे हो। क्लिक करोगे, ये कह रहा है जो काम आपने किया है यहाँ पे चेंजेस किए क्या वो सेव करने हैं, बिल्कुल सेव करना है। कौन से फाइल में सेव करना है, वही two dot T X T वाले फाइल में जो कि ये रहा, तो आप सेव पे क्लिक कर लो। ये सिंपल उसी फाइल के इनसाइड जाके सेव हुआ और जो चेंजेस किए थे वो इसमें सेव हो गए और यहाँ पे टैब क्लोज हो चुका है।
अच्छा, टैब को क्लोज करने के लिए कंट्रोल प्लस डब्ल्यू आप यूज़ कर सकते हो, प्रिंट करने के लिए कंट्रोल प्लस पी यूज़ कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो ये पूरा विंडो मुझे क्लोज करना है तो ये बटन या तो फिर एग्जिट या तो फिर क्लोज विंडो क्लिक करेंगे तो ये पूरा विंडो यहाँ पे क्लोज कर लेगा। तो हम विंडो प्लस आर प्रेस करके वापस अपना जो Notepad होगा उसे यहाँ पे टाइप करके रन कर सकते हैं। तो फाइल के इनसाइड आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे समझ आ चुके होंगे। विंडो को क्लोज करना, एग्जिट करना, तो ये Notepad से आपको बाहर निकाल देगा और क्लोज कर लेगा। तो ये था यहाँ पे फाइल टैब और इसके शॉर्टकट कीज को भी आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कर लो। और नेक्स्ट टैब आ रहा होगा यहाँ पे एडिट नाम का, तो हम एडिट पे क्लिक करेंगे। इसमें ऑप्शंस कुछ ज़्यादा है तो इन्हें हम स्टेप बाय स्टेप समझ रहे होंगे। नेक्स्ट टैब आ रहा है यहाँ पे एडिट नाम का और फिर व्यू नाम का, तो हम एडिट वाले टैब पे क्लिक करेंगे और इसमें आपको ढेर सारे टूल्स मिल जाते हैं। इसके लिए हमारे पास कंटेंट का होना लाजमी है, तो एक दफ़ा वो पिछले जो चीज़ें थे वो एक दफ़ा रिवाइज करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे what is notepad, तो मैं यहाँ पे Notepad तो लिखेंगे notepad is a simple text editing program which is used for which is used for typing purpose. हमने ये लिखा यहाँ पे पर्पस लिख लेते हैं। अच्छा, what is extension of extension of a notepad, notepad का extension तो आप कहोगे dot T X T, T X T से Notepad के फाइल्स क्रिएट हो रहे होते हैं। T X T means text. Next आ रहा है run command, run command Notepad का run command क्या होगा, तो आप कहोगे notepad, window plus R press कर लो और इसके इनसाइड Notepad टाइप कर लो, इंटर करोगे तो Notepad ओपन होके आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पे कुछ टेक्स्ट मैंने टाइप कर लिया, तो एडिट टैब के इनसाइड इन चीज़ों को समझते हैं। तो पहला आ रहा है अंडू। अंडू मीन्स एक स्टेप पीछे जाना। तो अगर आप गलती कर लेते हो computer के इनसाइड या किसी सॉफ्टवेयर के इनसाइड तो आप पीछे जा सकते हो एक स्टेप या तो मल्टीपल स्टेप्स। तो M S Office multiple step support करता, तो ये basic text editing program है। इसमें एक ही स्टेप आप पीछे जा सकते हो और एक स्टेप आप वापस आगे आ सकते हो। आगे और पीछे मतलब अब देख लो, अगर आप गलती कर लेते हो तो आप जल्दी से अंडू कर लेते हो, तो अगर आप कुछ ज़्यादा ही अंडू कर लेते हो, आप कुछ ज़्यादा ही पीछे चले जाते हो, तो आप चाहते हो कि नहीं ये गलती से मैं ज़्यादा पीछे आ गया, मुझे थोड़ा सा वापस आगे जाना है, तो फिर आप रेडू कर सकते हो। तो Notepad के इनसाइड आप सिर्फ सिंगल एक स्टेप पीछे जा सकते हो और सिंगल स्टेप वापस आगे आ सकते हो। बाकी एम एस ऑफिस के इनसाइड आप मल्टीपल स्टेप्स पीछे जा सकते हो और मल्टीपल स्टेप्स वापस आगे आ सकते हो। हम यहाँ पे अगर कंटेंट को सिलेक्ट कर ले, मान लो मैंने गलती से कोई की प्रेस कर ली और वो सारी चीज़ें डिलीट हो गए, अब मुझे वो चीज़ें डिलीट नहीं करने थे, मुझे वो चीज़ें वापस चाहिए, गलती से डिलीट हो गए। गलती को सुधारने के लिए अंडू और कंट्रोल जेड, वापस आपका जो भी गलती होगा वो सुधर जाएगा और यहाँ पे आपकी चीज़ें आ जाएंगी। तो अगर आप गलती कर लेते हो तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, अंडू कर सकते हो, एक स्टेप आप पीछे जा सकते हो। तो यहाँ पे देख लो कंट्रोल जेड मैं प्रेस कर रहा हूँ तो कंट्रोल जेड से ये मल्टीपल स्टेप इस वक्त पीछे जा रहा है। तो देख लो यहाँ पे अब कंट्रोल वाई प्रेस करेंगे तो ये वापस आगे आएगा और हमारी जो चीज़ें होंगी वो वापस हमें दे देगा। अब कंट्रोल वाई क्या होता है, तो रिडू और अंडू। अंडू मीन्स पीछे जाना और रिडू मीन्स वापस आगे आना। तो अगर आप कुछ ज़्यादा ही पीछे चले जाते हो, जैसे कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड से आप ज़्यादा पीछे चले गए और वापस चाहते हो कि वो चीज़ें मुझे चाहिए थी, इतना ज़्यादा मुझे पीछे नहीं जाना था, तो कंट्रोल वाई प्रेस कर लो, आप वापस आगे आ जाएंगे। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो अंडू और रिडू को, कंट्रोल जेड और कंट्रोल वाई शॉर्टकट की। नेक्स्ट आ रहा है कट करना।
कट मीन्स जैसे अगर आप कुछ कंटेंट टाइप करते हो, हम टॉप पे लिख रहे होंगे notepad course. अब notepad course टाइप करने के बाद मान लें इसका लोकेशन गलत है, ये मुझे यहाँ पे टाइप नहीं करना था, मुझे बॉटम में टाइप करना था या किसी और लोकेशन पे टाइप करना था, पर कंटेंट सही है पर लोकेशन गलत है। तो कुछ लोग इसे डिलीट करके वापस यहाँ पे टाइप करेंगे। नहीं, आप डिलीट ना करो, आप इसे सेलेक्ट कर लो। सिलेक्शन के बाद एडिट पे क्लिक कर लो, आपके सामने ऑप्शन इनेबल हो जाएगा कट का। अगर सिलेक्शन नहीं करोगे तो गौर कर लो, कट नाम का ऑप्शन डिसेबल है। तो पहले सिलेक्शन करना है, फिर एडिट पे क्लिक करना है और कट नाम का ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। कंट्रोल एक्स शॉर्टकट की है और ये शॉर्टकट कीज़ भी आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करते जाए। तो मैं ऑप्शन बता रहा हूँ, आप शॉर्टकट कीज़ के थ्रू भी इन ऑप्शंस को यूज़ कर सकते हो। तो हम यहाँ पे सिलेक्शन करेंगे, एडिट पे क्लिक करेंगे, कट पे क्लिक करेंगे, कंटेंट गायब हो गया। अब गायब होने के बाद जहाँ पे भी आपको वो कंटेंट वापस चाहिए तो ये कर्सर आपको दिख रहा होगा, इसे आप यहाँ से मूव कर लो क्लिक के थ्रू। जैसे मुझे यहाँ पे कंटेंट चाहिए तो मैंने कर्सर वहाँ से उठा के यहाँ पे रखा, एडिट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद पेस्ट करेंगे। कट के बाद पेस्ट करना होता है और पेस्ट आपको रिजल्ट देता है। कट सिर्फ कंटेंट को गायब कर लेता है, कट कंटेंट को गायब कर लेता है, क्लिप बोर्ड में सेव कर लेता है और इसके बाद पेस्ट के थ्रू आप क्लिप बोर्ड से वो कंटेंट वापस निकाल सकते हो और कहीं पे पेस्ट कर सकते हो। तो कट का रिजल्ट आपको पेस्ट दे रहा होता है। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और एडिट पे क्लिक करेंगे, पेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको कंटेंट यहाँ पे दिख जाएगा। अब इस कंटेंट को वापस ऊपर ले जाना है, बिल्कुल ईजी है। सिलेक्शन कर लो, सिलेक्शन के बाद एडिट पे क्लिक कर लो, कट पे क्लिक कर लो, कर्सर टॉप पे रखना है, एडिट पे क्लिक करना है, पेस्ट पे क्लिक करना है तो कंटेंट यहाँ पे वापस पेस्ट हो जाएगा। अच्छा, दूसरा ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे कॉपी का। तो इसका काम क्या था, इसका काम था इसे गायब करना, पर इसका काम क्या होगा, इसका काम होगा कॉपी करना, डुप्लीकेट बनाना। तो कॉपी पे क्लिक कर लो, लोकेशन जहाँ पे भी कर्सर रखोगे ये देख लो गायब नहीं हुआ, पर इसका डुप्लीकेट क्लिप बोर्ड की इनसाइड सेव हो चुका है। आप एडिट पे क्लिक कर लो तो इन दोनों का रिजल्ट आपको हमेशा कौन दे रहा होगा, जाहिर बात है पेस्ट दे रहा होता है। तो जब भी आप किसी चीज़ को कट करो या तो कॉपी कर लो तो पेस्ट के बाद आपको उन दोनों का रिजल्ट मिल रहा होता है। हमने यहाँ पे वापस कर्सर रखा, एडिट पे क्लिक करेंगे, पेस्ट पे क्लिक करेंगे तो जो चीज़ें मैंने कॉपी किए थे उसे मैं बार बार भी पेस्ट कर सकता हूँ। वन टाइम कॉपी करना होगा, उसे बार बार आप पेस्ट कर सकते हो यूजिंग कंट्रोल प्लस वी और पेस्ट ऑप्शन। तो कट कर लो या कॉपी कर लो, बार बार आप उनको पेस्ट कर सकते हो यूजिंग पेस्ट ऑप्शन। पेस्ट आपको रिजल्ट दे रहा होता है कट और कॉपी का। हाँ, कुछ ऑप्शन यहाँ पे डिसेबल होंगे, वो तब इनेबल होंगे जब आप सिलेक्शन करते हो। तो सिलेक्शन ज़रूरी है और मस्ट है। एडिट के इनसाइड नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा होगा यहाँ पे डिलीट का, बिल्कुल ईजी है। सिलेक्शन कर लो, यहाँ पे क्लिक कर लो, जो चीज़ें नहीं चाहिए वो सिलेक्ट करके रखे, डिलीट पे क्लिक करोगे वो चले जाएंगे। वापस चाहिए वो चीज़ें हमने सिर्फ ट्राई करना था तो अंडू, अंडू के थ्रू हम वापस एक स्टेप पीछे जाएंगे, वो चीज़ें आ जाएंगे। तो डिलीट के जस्ट बाद नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा होगा डिफाइन विद बिंग। तो डिफाइन विद बिंग, बिंग क्या होगा, तो बिंग एक ऑप्शन है ऑनलाइन ऑप्शन, तो आप कह सकते हो इसके थ्रू आप चीज़ों को ट्रांसलेट कर सकते हो। तो आपको अगर Notepad का पता नहीं है Notepad का मतलब क्या है, आप इसे ट्रांसलेट करना चाहते हो तो सिलेक्ट कर लो, एडिट पे क्लिक कर लो, बिंग और डिफाइन विद बिंग पे आप क्लिक करोगे तो इसके थ्रू आप इसका ट्रांसलेशन निकाल सकते हो। पर हाँ, इसके लिए आपके पास इंटरनेट का होना लाजमी है। तो आप सिंपल इसका ट्रांसलेशन आराम से, या तो इवन आप ब्राउज़र को ओपन कर लो, ये वर्ड वहाँ पे भी सर्च करोगे, आप अपना लैंग्वेज सर्च कर लो, उस लैंग्वेज के अकॉर्डिंग आपको ये मतलब दे देगा। नेक्स्ट आ रहा होगा यहाँ पे डिफाइन विद बिंग के बाद नेक्स्ट आ रहा है फाइंड। तो फाइंड मीन किसी वर्ड को फाइंड करना। अब अगर आपको कोई कह दे कि चलो मुझे इसकी इनसाइड बता दो विंडो नाम का वर्ड है या नहीं, अब आप इस तरह उंगली पैर के तो चीज़ें इस तरह ढूंढोगे नहीं, बहुत टाइम लगेगा। तो आप इसके लिए फाइंड नाम का ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। आप यहाँ पे क्लिक कर लो, फाइंड पे क्लिक कर लो, छोटा सा विंडो आ जाएगा। इसके इनसाइड आप टाइप कर सकते हो जो भी आपको फाइंड करना है। तो मैं यहाँ पे विंडो टाइप कर लेता हूँ और यहाँ पे आ रहा होगा डाउन, ओके पे क्लिक कर लो, अप, अप मीन्स ऊपर फाइंड करना और डाउन मीन्स नीचे फाइंड करना, पर विंडो नाम का कोई भी वर्ड नहीं है। अच्छा, देखते हैं Notepad नाम का वर्ड है, तो हमने यहाँ पे लिखा Notepad डाउन, कहा जा रहा है हाँ एक वर्ड यहाँ पे मिल चुका है। ऊपर देखते हैं एक और वर्ड मिल चुका है, ऊपर एक और वर्ड, ऊपर एक और वर्ड। तो हमें यहाँ पे चार वर्ड्स Notepad नाम के मिल चुके हैं और इवन पांच वर्ड्स मिल चुके हैं। तो डाउन के थ्रू आप नीचे की तरफ आ सकते हो और इसके थ्रू आप ऊपर की तरफ जा सकते हो। तो कुछ इस तरह से आप चीज़ों को फाइंड आउट कर सकते हो। बाकी इसके मजीद ऑप्शंस आ रहे हैं, जैसे कि रिप्लेस करना, तो रिप्लेस भी देख रहे होंगे। सेटिंग्स पे क्लिक करोगे, मैच केस। अब मैच केस क्या होता है? मैच केस मीन अगर आपने Notepad को छोटी बीसी में लिखा है तो छोटी बीसी में ही फाइंड करना। तो अगर हम यहाँ पे क्लिक करके मैच केस पे क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद Notepad मैंने छोटी बीसी में लिखा और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देख लो ये सिर्फ मुझे छोटी बीसी वाले Notepad फाइंड करके दे रहा है। ये ऊपर वाला Notepad ये इग्नोर कर रहा है, देख लो फिर ऊपर वाले Notepad की तरफ नहीं जा रहा, वजह उसका केस मैच नहीं हो रहा। वापस क्लिक करके आप यहाँ पे इसे अनचेक करोगे तो आप देख लो ये ऊपर वाला Notepad भी आपको चेक करके दे देगा, क्योंकि इस वक्त हम सिर्फ Notepad नाम का वर्ड ढूंढ रहे, बाकी इसमें छोटी बीसी बड़ी बीसी नहीं देख रहे। तो जब भी आपको केस के अकॉर्डिंग चीज़ों को मैच करना है तो आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन था, मैच केस। अच्छा, अब इसे क्लोज करते हैं यहाँ पे, और जो भी वर्ड आपको फाइंड करना है तो इसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं find, control plus F. Next आ रहा है फाइंड नेक्स्ट। तो आप यहाँ से सेटअप कर लो विंडो को, जो भी चीज़ें आपको फाइंड करना है वो इसके इनसाइड टाइप कर लो। जैसे कि मुझे यहाँ पे Notepad को फाइंड करना है तो मैंने Notepad को यहाँ पे टाइप कर लिया। अब टाइप करने के बाद ज़ाहिर बात है कर्सर आपको रखना होगा कि आपको नीचे की तरफ फाइंड करना है तो कर्सर टॉप पे रखो, ऊपर की तरफ फाइंड करना है तो कर्सर फिर नीचे रखो। तो अगर मैं यहाँ पे ऊपर पे क्लिक करूँगा तो देख लो ये ऊपर से वापस आ गया नीचे की तरफ, और ये नीचे से मुझे फाइंड करके दे रहा है चीज़ें। अगर आपको ऊपर से नीचे आना है तो फिर ज़ाहिर बात है आप यहाँ पे ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। फिलहाल हम यहाँ पे सेटअप करते हैं Notepad को। मुझे ये विंडो नहीं देखना तो हम शॉर्टकट की भी फाइंड नेक्स्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं। शॉर्टकट की क्या होगी, ये ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन का नाम है फाइंड नेक्स्ट एफ थ्री। क्लिक कर लो, ये नेक्स्ट पे क्लिक कर लेगा। फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो ये नेक्स्ट वर्ड आपको फाइंड करके दे देगा। तो कुछ इस तरह से आप फाइंड नेक्स्ट का ऑप्शन यूज़ कर सकते हो, जो कि नेक्स्ट स्टेप पे आपको जो भी वर्ड चाहिए होगा वो फाइंड करके दे देता है। और इसका शॉर्टकट की एफ थ्री, तो आप एफ थ्री की प्रेस करोगे तो देख लो एफ थ्री के थ्रू भी मैं यहाँ पे नीचे की तरफ चीज़ें फाइंड कर सकता हूँ। ऊपर की तरफ फाइंड करना है तो एफ थ्री के साथ आप शिफ्ट की कंबाइन कर लो तो ये उल्टा काम करेगा, मतलब ऊपर की तरफ फाइंड करेगा, ये ऊपर की तरफ फाइंड कर रहा है। और अगर सिर्फ आप एफ थ्री की प्रेस करते हो तो ये नीचे की तरफ फाइंड करके आपको वर्ड्स दे रहा होता है। पर सबसे पहले सेटअप ज़रूरी होता है, आप यहाँ पे क्लिक करके सेटअप कर लो। तो ये थे वो तीन ऑप्शन जिसके थ्रू आप वर्ड्स को फाइंड कर सकते हो और यहाँ पे सेटअप करोगे। सेटअप करने के बाद ये खुद भी आपको ऑप्शन दे रहा होता है कि ऊपर फाइंड करना या नीचे फाइंड करना। और ये जो दोनों ऑप्शंस होंगे ये विंडो को क्लोज करने के बाद काम आएंगे। तो आप एफ थ्री की शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हो और शिफ्ट प्लस एफ थ्री की रिवर्स के लिए प्रीवियस वर्ड को फाइंड करने के लिए ऊपर जाने के लिए आप यूज़ कर सकते हो शिफ्ट प्लस एफ थ्री की। अच्छा, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे रिप्लेस करना। तो मान लें आपको कोई कह दे कि आपको Notepad टाइप नहीं करना था, यहाँ पे एम एस वर्ड टाइप करना था, आपने गलती से मल्टीपल जगहों पे Notepad लिखा है। तो अगर आपको ये क्वेश्चन मिल जाता कि चलो एक काम कर लो, जो Notepad आपने जिस जिस जगह पे लिखा है वो गलत लिखा है, Notepad हमें नहीं लिखना था, आप Notepad को रिप्लेस कर लो वर्ड के साथ। किस चीज़ के साथ? वर्ड या तो एम एस वर्ड। तो अब अगर आपने सौ जगहों पे Notepad लिखा है तो आपको कितने जगहों पे वर्ड लिखना होगा और रिप्लेस करना होगा सौ जगहों पे। हज़ार जगहों पे लिखा है तो हज़ार जगहों पे रिप्लेस करना होगा। तो हम मैनुअल खुद जाके रिप्लेसमेंट नहीं करेंगे या तो चीज़ों को रिप्लेस नहीं करेंगे, वर्ड को सेलेक्ट कर लो, डिलीट कर लो, लिख लो, नहीं, हम इसके लिए भी ऑप्शन यूज़ करेंगे। एडिट पे क्लिक कर लो, ऑप्शन का नाम होगा रिप्लेस, आप इस पर क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद ऊपर लिखा हुआ आ रहा है क्या ढूंढना है आपको, तो मुझे Notepad ढूंढना है, केस को मैच करना है या नहीं, चेक लगा लो। आप चाहते हो कि नहीं Notepad वो Notepad मुझे ढूंढना है जिसका स्टार्टिंग लेटर बड़ी बी सी में हो, तो आप मैच केस का यहाँ पे चेक लगा सकते हो। फिलहाल मुझे सिर्फ Notepad चाहिए, चाहे छोटी बी सी में हो, चाहे बड़ी बी सी में हो, चाहे सेंटेंस केस में हो या कैपिटलाइज हो, मुझे उसे रिप्लेस करना है एम एस वर्ड के साथ। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा एम एस और फिर लिखेंगे वर्ड, तो एम एस वर्ड मैंने यहाँ पे लिखा। इसके बाद रिप्लेस, तो ढूंढ लो, मिला एक Notepad का यहाँ पे वर्ड मिल चुका है। रिप्लेस, तो सिर्फ वही वर्ड यहाँ पे रिप्लेस हो जाएगा। अगर आप चाहते हो सबको एक साथ रिप्लेस करना है तो रिप्लेस ऑल। रिप्लेस ऑल के बाद आप यहाँ पे देखोगे कहीं पे भी आपको Notepad नहीं मिलेगा। Notepad की जगह पे क्या आ चुका है, एम एस वर्ड। अब आप चाह रहे हैं नहीं एम एस वर्ड नहीं चाहिए, वापस Notepad चाहिए, तो रिप्लेस कर सकते हो। एडिट पे क्लिक कर लो, रिप्लेस पे क्लिक कर लो और हमें ढूंढना क्या है तो आप कहोगे एम एस वर्ड। अच्छा, रिप्लेस किस चीज़ के साथ करेंगे तो हम लिखेंगे Notepad और सबको एक साथ रिप्लेस क्लिक कर लो, सब एक साथ यहाँ पे रिप्लेस हो जाएंगे। अब वापस Notepad आ चुका है एम एस वर्ड की जगह। किसी भी वर्ड को अगर आप गलती से मल्टी टाइम लिख लेते हो, आप चाहते हो कि वो वर्ड मुझे नहीं चाहिए, उसकी जगह पे कोई और वर्ड या छोटी बी सी या बड़ी बी सी, जैसे कि Notepad यहाँ पे ये आ चुका, मुझे इसे छोटी बी सी में जहाँ जहाँ पे Notepad मैंने कुछ इस तरह से लिखा है, ये मुझे टोटल बड़ी बी सी में ट्रांसफॉर्म करना है या तो छोटी बी सी में, तो वो भी कर सकते हैं। उसके लिए फिर एडिट और हमने जाना था रिप्लेस, क्या ढूंढना है तो हम कह रहे होंगे Notepad हमें ढूंढना है, किस चीज़ में हमने इसे ट्रांसफॉर्म करना है तो हम कहेंगे बड़ी बी सी में Notepad में इसे ट्रांसफॉर्म करना है। तो मैंने यहाँ पे ढूंढना किस चीज़ को है, Notepad को, छोटी बी सी बड़ी बी सी फ़र्क नहीं पड़ता, और हमने यहाँ पे केस मैच का चेक नहीं लगाया। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे Notepad मैंने बड़ी बी सी में लिखा, तो ज़ाहिर बात है छोटी बी सी में जो Notepad होगा वो बड़ी बी सी में कुछ इस तरह से ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। चलो देखते हैं यहाँ पे रिप्लेस ऑल, और अब और कर लो यहाँ पे Notepad जहाँ जहाँ पे लिखा हुआ आ रहा था वो सब टोटल यहाँ पे ट्रांसफॉर्म हो चुका है। तो कुछ इस तरह से आप केस भी चेंज कर सकते हो इसी ऑप्शन के थ्रू और इवन वर्ड्स को भी रिप्लेस कर सकते हो इस ऑप्शन के थ्रू और इसका शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एच आ रहा होगा। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे go to. Go to means next line पे जंप करना या किसी स्पेसिफिक लाइन पे जंप करना। तो मान लें आपने कुछ चीज़ों को मार्क किया है कि लाइन नंबर टेन के ऊपर मेरा कुछ कंटेंट है, मुझे वहाँ पे जंप करना है। लाइन नंबर ट्वेंटी पे कुछ कंटेंट है, वहाँ पे जंप करना है, वहाँ पे मुझे काम करना है। लाइन नंबर हंड्रेड पे मुझे काम करना है। तो अगर आपका कोई लेंथी डॉक्यूमेंट हो, आपको लाइन नंबर्स याद है और आप चाहते हो उन लाइन्स पे जंप करना है, तो आप इस तरह गिन दोगे कि एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पाँच लाइन, अच्छा ये पाँचवा लाइन है, इसके बाद इंटर करोगे और यहाँ पे काम स्टार्ट करोगे। तो आप इसके लिए भी शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हो और और इवर कहीं पे जंप करने के लिए भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो ऑप्शन का। तो गो टू पे हम क्लिक करेंगे तो मान लो मुझे लाइन नंबर सेवन पे जाना है, तो ये मुझे कह रहा है कि इस वक्त लाइन नंबर सिक्स पे आप मौजूद है, तो मुझे सेवन पे जाना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सेवन गो टू, तो ये लाइन नंबर सेवन के ऊपर मेरा कर्सर रखेगा। और नीचे भी आपको यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप इस वक्त कॉलम नंबर वन पे मौजूद हो और लाइन नंबर सेवन पे मौजूद हो। अब ये कॉलम क्यों कह रहे हैं, कॉलम तो टेबल में होते हैं, तो आप कहोगे कॉलम किस चीज़ में होते हैं, टेबल में होते हैं, कुछ इस तरह से। ये रहे कॉलम्स और रोज़। हाँ, यहाँ पे ये इसे क्या कह रहा है, इसे लाइंस कह रहा है। ये जो मैं मार्क कर रहा हूँ आपके सामने, इसे ये लाइंस कह रहा है, तभी तो हमें यहाँ पे इंफॉर्मेशन किस चीज़ का मिल रहा है, लाइन नंबर सेवन का मिल रहा है। कर्सर यहाँ पे पड़ा था, ये लाइन नंबर सेवन था। अब ये कॉलम क्यों कह रहा है यहाँ पे, ये हमें कह रहा है कॉलम, कॉलम वन। अब सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग प्रोग्राम है, वो क्या सोच रहा है, यहाँ पे कर्सर होगा तो ये कॉलम नंबर वन है, कर्सर एक लेटर आगे जाएगा तो ये कॉलम नंबर टू, कर्सर एक लेटर और आगे जाएगा तो ये कॉलम नंबर थ्री, इसी तरह आगे चलते जाओ। कर्सर यहाँ पे पड़ा होगा तो कॉलम्स गिन लो, एक दो तीन, और यहाँ पे आ जाएगा चार पाँच छः सात, और ये हो जाएगा आठ। अगर आप स्पेस के उस साइड पे कॉलम को लिखते हो तो ये कहेगा कि ये आपके पास कॉलम नंबर आठ होगा। तो चलो एक दफ़ा ट्राई करते हैं यहाँ पे, तो मैं एग्जिट करूँगा। ये column number one, column number two, column number three, यहाँ पे लेटर होगा तो कॉलम नंबर वन में लेटर है, यहाँ पे लेटर होगा कॉलम नंबर टू में लेटर है, यहाँ पे लेटर होगा तो कॉलम नंबर थ्री में लेटर मौजूद है। तो सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग प्रोग्राम है, इसलिए वो कुछ इस तरह से बिहेव कर रहा। तो स्टार्ट में कर्सर कॉलम नंबर वन, यहाँ पे कर्सर कॉलम नंबर टू, यहाँ पे कर्सर कॉलम नंबर नाइन हमें बताया जा रहा है, यहाँ पे कॉलम नंबर एट था और यहाँ पे नाइन आ जाएगा। तो ये आपको जो लेटर्स का यहाँ पे पोजीशन होता है वो कॉलम्स के फॉर्म में बता रहा होता है। बाकी ये लाइन नंबर वन होगा, ये लाइन नंबर टू, और इसी तरह आगे चलते जाए। तो एडिट पे क्लिक करेंगे तो स्पेसिफिक लाइन पे जंप करना है, गो टू पे क्लिक कर लो और लाइन टाइप कर लो। इस वक्त लाइन नंबर फोर पे हमारा कर्सर मौजूद है, मैं टेन लिखूंगा, गो टू पे क्लिक करूंगा। जैसे मैंने टेन टाइप कर लिया तो ये मुझे बता रहा है कि आपका जो लाइन नंबर है वो आउट ऑफ ये कंटेंट है, तो आपका जो कंटेंट है वो कम लाइन्स में मौजूद है और आपने दस दे दिया तो दस आपके कंटेंट में है ही नहीं। तो हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे और वापस यहाँ पे टाइप कर रहे होंगे, जैसे मुझे लाइन नंबर एट पे जंप करना है, गो टू, तो ये मुझे लाइन नंबर एट पे जंप करवाएगा। तो ये लाइन नंबर नाइन हुआ और इसके बाद कोई लाइन नहीं है, तो ज़ाहिर बात है इसलिए वो हमें एरर दे रहा था कि आगे कोई लाइन नहीं है, लाइन नंबर टेन है ही नहीं, तो आप कैसे लाइन नंबर टेन पे जंप करना चाह सकते हैं। अच्छा, वापस एडिट पे क्लिक करेंगे, गो टू समझ आ चुका होगा, स्पेसिफिक लाइन पे जंप करना है तो गो टू। नेक्स्ट आ रहा है सिलेक्ट ऑल।
सारा कंटेंट सेलेक्ट करना है तो सिलेक्ट ऑल पे क्लिक कर लो, जितना भी कंटेंट होगा वो सारा सिलेक्ट हो जाएगा। और कुछ यूँ भी आप सिलेक्शन कर सकते हो और इस तरह भी आप कंटेंट को सिलेक्ट कर सकते हो, पर कंट्रोल ए के थ्रू आप आराम से जितना भी कंटेंट होगा वो सिलेक्ट कर सकते हैं। एडिट पे वापस क्लिक कर लो, नेक्स्ट आ रहा है टाइम एंड डेट। तो अगर आपने कुछ काम किया, आप चाहते हो कि इसके जस्ट बाद मुझे यहाँ पे टाइम एंड डेट को इंसर्ट करना है, तो आप खुद से भी टाइम एंड डेट यहाँ पे कैलेंडर में देख के टाइप कर सकते हैं। तो टाइम क्या आ रहा है तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। जैसे कि इस वक्त टाइम क्या आ रहा होगा, तीन बज रहे हैं यहाँ पे और डेट क्या है, थर्टीन है। तो हम यहाँ पे टाइप कर सकते हैं थर्टीन और फिर टेन और फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। तो आप टाइम को भी देख के यहाँ पे टाइप कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे लिखूँगा वापस कोमा दे के थ्री कॉलन थर्टी फोर और एम। पर अगर आप चाहते हो ये शॉर्टकट कोई बटन के थ्रू मुझे ये चीज़ें मिले, टाइप करने में यहाँ पे टाइम लग रहा है, कोई शॉर्टकट की या तो फिर मुझे ऑप्शन मिले, तो यहाँ पे Notepad आपको ऑप्शन दे रहा है टाइम एंड डेट शॉर्टकट की एफ फाइव क्लिक कर लो तो आपको यहाँ पे टाइम मिल रहा है और इस साइड पे आपको डेट मिल रहा है। अच्छा, आपने नीचे पर काम कर लिया, काम करने के बाद आप चाहते हो कि मुझे इसके जस्ट बाद वापस टाइम एंड डेट इंसर्ट करना है तो एडिट पे क्लिक कर लो, टाइम एंड डेट पे क्लिक कर लो। तो इस ऑप्शन के थ्रू आप टाइम एंड डेट को इंसर्ट कर सकते हैं। समझ आ चुका होगा, इसका एफ फाइव शॉर्टकट की होगा। अच्छा, नेक्स्ट आ रहा है फॉन्ट। फॉन्ट क्या होता है, जैसे कि हर इंसान का हैंड राइटिंग होती है, हर इंसान का क्या होता है, हैंड राइटिंग। जैसे मेरा हैंड राइटिंग आपके सामने यहाँ पे आ रहा होगा, आपका हैंड राइटिंग इससे अलग होगा। तो आपको ये हैंड राइटिंग अगर पसंद नहीं आ रहा तो आप खुद इम्प्रूव करते हो और इससे और इसे एक कोर्स के थ्रू ट्रांसफॉर्म करते हो, कोर्स करके इसे ट्रांसफॉर्म करते हो कैलीग्राफी वगैरह या खुशखती लिख के। अब अगर आप चाहते हो मुझे ये वाला जो फॉन्ट दिख रहा है यहाँ पे ये पसंद नहीं आ रहा, ये मुझे चेंज करना है, ये क्या करना है, चेंज करना है। तो ये होगा टेक्स्ट। टेक्स्ट मीन जो आपने टाइप किया है और इस टेक्स्ट को जो भी फेस दिया गया है उसे हम फॉन्ट कह रहे होते हैं, ठीक है। तो हम एडिट पे क्लिक करेंगे और फॉन्ट पे क्लिक करेंगे। फॉन्ट मुझे पसंद नहीं आ रहा तो फॉन्ट पे क्लिक कर लिया। तो सबसे पहले यहाँ पे फॉन्ट फैमिली आ रही होगी और ऊपर आ रहा है थीम। तो आप थीम पे क्लिक करके लाइट थीम उठा सकते हो, डार्क थीम उठा सकते हो और यूज सिस्टम थीम। तो मेरे सिस्टम का थीम डार्क है तो अगर इस पर क्लिक करेंगे तो ये सिस्टम के अकॉर्डिंग बिहेव कर रहा होगा। बाकी आपको लाइट थीम चाहिए Notepad के लिए, डार्क चाहिए या सिस्टम के अकॉर्डिंग इसे मैच करना है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे फॉन्ट, तो कंसोल और नीचे यहाँ पे आपको कुछ डेमो भी दिया जा रहा कि आप जो भी चेंज करोगे नीचे आपको यहाँ पे प्रीव्यू भी दिया जा रहा। तो हम फैमिली पे क्लिक करेंगे, यहाँ से जो भी फैमिली आपको चाहिए होगा क्लिक करके आप फैमिली चूज़ कर लो। तो ये इस वक्त कौन सी फैमिली है, चिल्लर है। और चिल्लर फैमिली को जैसे आपने चूज़ कर लिया, बाहर निकलोगे यहाँ से तो कंटेंट देख लो, चिल्लर फैमिली में यहाँ पे कन्वर्ट हो चुका है। इवन Notepad के इनसाइड आप टाइपोग्राफी भी सीख सकते हो, पर याद रख लो Notepad सिलेक्शन पे काम नहीं करता, सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग प्रोग्राम है, इसलिए सिलेक्शन पे आप काम हरगिज़ नहीं कर सकते। जैसे आप चाहते हो स्टार्ट के सिर्फ दो लाइन मुझे चेंज करना है, उसके फ़ॉन्ट चेंज करना है और आप यहाँ से कोई फ़ॉन्ट चूज़ करते हो फिर तो चूज़ करने के बाद फिर बाहर निकलोगे, पूरा डॉक्यूमेंट यहाँ पे ट्रांसफॉर्म हो चुका होगा, वो दो लाइन नहीं। तो Notepad सिलेक्शन पे आपका जो फ़ॉन्ट वगैरह है वो चेंज नहीं कर रहा होता है और वो एम एस वर्ड में होता है पर इसमें नहीं। आप फ़ॉन्ट पे वापस क्लिक करोगे, पूरे डॉक्यूमेंट के लिए जो भी फ़ॉन्ट आपको पसंद आता है यहाँ से चूज़ कर लो और फिर आप बाहर जाके या तो नीचे भी डेमो देख सकते हो। तो जो भी फ़ॉन्ट आपको ठीक लगे और ख़ूबसूरत लगे, अच्छा लगे तो आप यहाँ से चूज़ कर लो। बहुत सारे फ़ॉन्ट है, इवन इन फ़ॉन्ट्स को आप डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के लिए इंटरनेट पे आपको जाना होगा, वहाँ पे सर्च करना होगा फ़ॉन्ट्स और इसे डाउनलोड कर लो, इंस्टॉल कर लो, वो फ़ॉन्ट भी यहाँ पे आ जाएगा। तो जो भी फ़ॉन्ट आपको चाहिए होगा क्लिक करने से वो फ़ॉन्ट आपको मिल जाएगा। जो भी फ़ॉन्ट चाहिए, यहाँ पे बहुत सारे फ़ॉन्ट्स हैं, अब सारे मैं ट्राई नहीं कर सकता तो आप खुद ट्राई करोगे इन फ़ॉन्ट्स को। जो भी आपको अच्छा लगे आप उस फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर लो। सिलेक्शन के बाद आपके डॉक्यूमेंट उसी फ़ॉन्ट में आपको दिख रहा होता है। तो ये रहा मिक्स फ़ॉन्ट। तो आपको मिक्स फ़ॉन्ट और मिक्स राइटिंग सीखनी है तो इस टेक्स्ट को देख के आप यहाँ पे टाइप कर लो। तो जो भी चीज़ें टाइप करोगे वो इस फ़ॉन्ट में आपको मिल रहा होगा। बाकी जैसे मैं यहाँ पे एन टाइप कर लेता हूँ, लास्ट में हम इंटर करके यहाँ पे मैं एन टाइप करूँगा। तो कैलीग्राफी भी इसी तरह होता है। तो अगर हम यहाँ पे एन टाइप कर रहे हैं तो देख लो ये एन मुझे इस तरह डिज़ाइन में दे रहा है। छोटी बी सी में एन टाइप कर रहा हूँ तो छोटी बी सी में एन मुझे कुछ यूँ मिल रहा। तो आप यहाँ पे इसके थ्रू टाइपोग्राफी भी, वो मिक्स जो राइटिंग होती है वो भी सीख सकते हो। एक नोटबुक अपने सामने रखो और इसको देख के कुछ यूँ टाइप कर लो, जैसे कि ये कुछ यू था, फिर यू था, फिर यू। हमने यहाँ पे एन को टाइप करना कैलीग्राफी में सीख लिया। तो आप नोटबुक उठा के इस टेक्स्ट को देख सकते हो और फिर जैसे जैसे ये लिख रहा है उसी तरह आप लिख सकते हो और टाइपोग्राफी घर बैठ के Notepad आपको सिखा रहा होता है। तो Notepad आपका टीचर भी है। तो फ़ॉन्ट पे क्लिक कर लो। अब नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्टाइल। तो जो भी फ़ॉन्ट आपने यहाँ से चूज़ किया है वो कौन से कौन से स्टाइल यहाँ पे सपोर्ट करता है वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। तो क्लिक कर लो, यहाँ पे फ़ॉन्ट चूज़ कर लिया। क्लिक करने के बाद रेगुलर, और हम यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो इस वक्त जो भी फ़ॉन्ट हमने चूज़ किया वो सिर्फ और सिर्फ इस वक्त स्टाइल कौन सा प्रमोट कर रहा है या कौन सा सपोर्ट कर रहा है, रेगुलर। बाकी अगर आप फ़ॉन्ट चेंज कर लो, जैसे कि ये वाला यहाँ पे क्लिक करोगे, ये भी सेम इसी तरह रेगुलर, हम यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे, इसमें बोल्ड सपोर्ट होता है तो एजेंसी एफ बी पे क्लिक करोगे, यहाँ पे ये बोल्ड सपोर्ट कर रहा है तो बोल्ड मीन्स थोड़ा सा ये मोटा हो जाएगा, रेगुलर थोड़ा सा पतला। यहाँ पे एक चीज़ हमेशा याद रख लो, यहाँ स्टाइल कुछ जगहों पे ज़्यादा हो सकते हैं, कुछ जगहों पे कम हो सकते हैं, पर ये हमेशा डिपेंड करता फ़ॉन्ट पे। फ़ॉन्ट अगर सपोर्ट करता हो तो ये आपको ज़्यादा स्टाइल दे रहा होता है, फ़ॉन्ट सपोर्ट नहीं करता तो ये स्टाइल कम और लिमिटेड होंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे साइज़, तो यहाँ पे क्लिक करके कंटेंट का जो साइज़ है वो आप कम और ज़्यादा कर सकते हो। तो मैक्सिमम साइज़ आपको 72 यहाँ पे मिल रहा होता है, मिनिमम साइज़ आपको 8 मिल रहा होता है, तो 8 इतना छोटा हो जाता है और 72 अगर हम टाइप करते हैं इंटर तो ये इतना ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो आप इवन यहाँ पे टाइप भी कर सकते हो, जैसे कि 8 साइज़ आपके पास यहाँ पे छोटा होता है, और इवन आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हो साइज़, जैसे कि 8 सबसे छोटा साइज़ होता है, इससे भी आपने यहाँ पे कंटेंट को छोटा और स्मॉल दिखाना है तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। जैसे कि मैं 2 टाइप करूँगा और एंटर करूँगा तो 2 कुछ ज़्यादा ही जो खुर्दबीन होता है उसके थ्रू भी शायद ही आप इसे देख सको, पर ये 2 साइज़ 1 इंटर और हम यहाँ पे वन लिखेंगे इंटर तो ये वन साइज़। और इवन हम यहाँ पे 72 अगर टाइप करते हैं इंटर तो ये 72 होगा, 73 टाइप करते हैं तो ये 73, 78 टाइप करते हैं तो ये 78। और अगर हम यहाँ पे आगे ज़ीरो वगैरह कुछ लगाने की कोशिश कर रहे हैं तो ज़ाहिर बात है वो यहाँ पे विदाउट कोई मतलब हो जाता है और इसलिए वो सपोर्ट नहीं करता। बाकी आप साइज़ को सिलेक्ट करके व्हीलर घुमाओगे तब भी आपको यहाँ पे साइजेस चेंज होते दिख रहे होंगे। मैक्सिमम साइज़ 72 होता है, मिनिमम साइज़ 8 होता है। बाकी आप यहाँ पे साइजेस अपने हिसाब से टाइप भी कर सकते हो। तो ये थी यहाँ पे फ़ॉन्ट की कहानी। तो फ़ॉन्ट चेंज करके आप यहाँ पे देखोगे तो कंटेंट टोटल या आपका जो डॉक्यूमेंट है वो टोटल ट्रांसफॉर्म हो चुका होगा। अच्छा नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे, तो एडिट पे वापस क्लिक करेंगे, फ़ॉन्ट पे क्लिक करेंगे, लास्ट ऑप्शन था यहाँ पे, और आगे बढ़ोगे तो यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है वर्ड रैप। अब वर्ड रैप क्या होता है तो गौर कर ले, यहाँ पे हमारा जो कंटेंट है अगर हम यहाँ पे कुछ भी टाइप कर ले वो कंटेंट इस तरह आगे की तरफ जा रहा है और इवन यहाँ पे जो हमारा विंडो है Notepad का वो ख़त्म हो गया, पर कंटेंट आगे चलता जा रहा है चलता जा रहा है और नीचे स्क्रॉल बार मिल रहा, इसके थ्रू मैं लेफ्ट और राइट जा सकता हूँ। और इवन अगर आपको नेक्स्ट लाइन में कंटेंट शिफ्ट करना है तो आपको इंटर करना होगा, ये आगे चलता जाएगा जब तक आप इंटर नहीं करोगे, ये इंटर का वेट कर रहा है। तो इंटर कर लिया फिर ये नेक्स्ट लाइन में आएगा फिर आगे जाएगा। तो मैं यहाँ पे चाह क्या रहा था कि मेरा जो कंटेंट है वो जैसे यहाँ तक पहुँचा, पहुँचने के बाद ऑटोमेटिक नेक्स्ट लाइन में शिफ्ट हो जाए, फिर जैसे ये कंटेंट यहाँ तक पहुँचेगा फिर नेक्स्ट लाइन में वापस शिफ्ट हो जाए, तो ये खुद यहाँ पे स्क्रीन को ख़त्म करने के बाद इंटर कर ले। तो इसके लिए वर्ड रैप हमारा हेल्प कर रहा होता है। कंटेंट इस तरह आगे की तरफ निकल रहा है और ये स्क्रॉल बार आ रहा है, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार ये नहीं चाहिए तो आप एडिट पे क्लिक कर लें, फॉन्ट पे क्लिक कर लें और यहाँ पे वर्ड रैप होगा, इसे यहाँ से इनेबल और ऑन कर लें। ऑन करने के बाद वापस पीछे चले जाए। अब यहाँ पे कंटेंट को देख लें, हॉरिजॉन्टल जो स्क्रॉल बार है वो नहीं आ रहा, और जैसे हम यहाँ पे टाइप करेंगे वापस किसी भी लेटर को हम पकड़ के रखेंगे या कंटेंट टाइप करेंगे तो जैसे ही विंडो ख़त्म तो ये ऑटोमेटिक नेक्स्ट लाइन में शिफ्ट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार को डिसेबल कर सकते हो और कंटेंट को आगे जाने से बचा सकते हो। तो एडिट के इनसाइड आप क्लिक करोगे, वापस आप फॉन्ट पे क्लिक करोगे तो इस ऑप्शन के थ्रू आप कंटेंट को आगे जाने से रोक सकते हो वर्ड रैप के थ्रू। अच्छा, एडिट पे क्लिक करने के बाद फॉन्ट पे हम वापस क्लिक कर रहे होंगे और नेक्स्ट आ होगा यहाँ पे एक और ऑप्शन, और ऑप्शन का नाम क्या है, ओपन फाइल। तो फाइल को कहाँ पे ओपन करना है, जब आप किसी भी फाइल को ओपन करते हो तो वो एक नया विंडो में ओपन हो जाता है। जैसे कि तो मैं यहाँ पे ये विंडो छोटा कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे ये फाइल इस वक्त कौन सा फाइल एक दफ़ा चेक करते हैं तो वन डॉट टी एक्स टी वाला फाइल यहाँ पे ओपन है। सेव किए गए फाइल्स में से किसी भी एक फाइल को अगर मैं ओपन करना चाहूँ तो डबल क्लिक करूँगा। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो ये यहाँ पे इस विंडो में ओपन नहीं हुआ, ये एक नए विंडो में यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो अगर आप चाहते हो कि ये सेम विंडो के साथ नेक्स्ट टाइम में ओपन होना चाहिए, ये अलग विंडो खुद के लिए क्रिएट ना करे, तो इसके लिए आपने एडिट टैब पे क्लिक करना होगा, फॉन्ट पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे सामने ऑप्शन होगा ओपनिंग फाइल्स, आप यहाँ पे क्लिक कर लो, open in a new tab.
अब ये ऑप्शन आपने जैसे ही चूज़ कर लिया और वापस यहाँ पे आओगे, डबल क्लिक करोगे तो ये अब नेक्स्ट टैब में ओपन हो रहा है, नए विंडो में ओपन नहीं हो रहा। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पे इन टैब्स को भी ओपन करने का जो तरीका होता है उन्हें यहाँ से मैनेज कर सकते हो। अच्छा, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जब Notepad को हम स्टार्ट कर लें तो करना क्या है, तो कहा जा रहा है कि प्रीवियस जो भी सेशंस होंगे उनको कंटिन्यू कर लो, या तो फिर start new session and discard unsaved changes. तो इन दोनों का मतलब क्या होता है देख लो। कंटिन्यूस प्रीवियस सेशन, अगर मैं इसे क्लोज कर लूँ और यहाँ पे वापस Notepad को सर्च करके ओपन कर लूँ, ओपन करने के बाद ये मुझे लास्ट टैब दिखा रहा है कि आपका प्रीवियस और लास्ट टाइम आपने इस फाइल पे काम किया था और इसका बैकअप मैं आपको दे रहा हूँ, आपने सेव भी नहीं किया इसे। लेकिन अगर आप चाह रहे हो कि नहीं, ये हमेशा एक नए फाइल के साथ ओपन होके मुझे मिले, पुराना फाइल मुझे ना दिखाए, तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, ये ऑप्शन चूज़ कर लो। और अब अगर मैं इसे क्लोज़ कर लूँ और ये देख लो, सबसे पहले मुझसे पूछ रहा है कि ये फाइल ज़ाया होने जा रहा है, क्या आप इसे सेव करना चाहते हो, तो हम सेव पे अगर क्लिक करते हैं, वापस यहाँ पे क्लिक करेंगे Notepad और इंटर, तो ये मुझे यहाँ पे एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट दे देगा और एक फ्रेश डॉक्यूमेंट दे देगा। वापस एडिट पे क्लिक कर लो और प्रीवियस डेटा कुछ भी नहीं आ रहा क्योंकि हमने सेटिंग चेंज किया। सेटिंग में हमने बताया कि जब भी हम Notepad को ओपन कर लें तो प्रीवियस नहीं, हमें एक नया फाइल हमेशा दिया करो। अच्छा, अगर आप चाहते हो कि मुझे प्रीवियस, तो आप ये चेक लगा लो। अगर आप चाहते हो प्रीवियस मुझे नहीं चाहिए, लास्ट टाइम का जो भी काम है वो डिस्कार्ड हो जाए, तो आप ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। फिलहाल मैं बैकअप के लिए ये ऑप्शन यहाँ पे चूज़ कर रहा हूँ, ये बेस्ट रहता है। आगे आ रहा है स्पेल चेकर। तो अगर आप कोई स्पेलिंग मिस्टेक करते हो, जैसे हम यहाँ पे विंडो, ठीक है, और मैंने यहाँ पे ये लिखा, तो देख लो यहाँ पे स्पेलिंग चेकर नीचे हमें वार्निंग दे रहा है कि ये गलत है। राइट क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे सजेशंस आ जाएंगे। सजेशन में से आप चूज़ कर सकते हो कि कौन सा वर्ड टाइप करने जा रहे हैं, तो जो आपने गलत किया अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। पर एडिट पे क्लिक करके फॉन्ट पे क्लिक करोगे और यहाँ पे नीचे आओगे, अगर ये ऑप्शन हम यहाँ से डिसेबल कर लेते हैं तो जाहिर बात है फिर स्पेलिंग चेकर काम नहीं करेगा। और स्पेल चेकर यहाँ पे डिफरेंट टाइप के एक्सटेंशंस पे भी काम कर रहा होता है, तो ये ऑप्शन इसके इनसाइड होते हैं। आप जैसे इनेबल करोगे तो सब इनेबल हो जाएंगे, इसे डिसेबल करोगे तो सारे डिसेबल हो जाएंगे। इसका सिंपल मतलब होता है कि ये जो बाकी जैसे कि डॉट एम डी होता है, डॉट एस आर टी होता है, डॉट ए डबल एस होता है और एल आर सी होता है वगैरह, तो इन टाइप के फाइल्स के इनसाइड भी ये आपको स्पेल चेकर का जो फीचर्स है वो दे रहा होता है। तो अगर आप चाहते हो कि इन फाइल्स में स्पेल चेकर का हमारे पास जो फीचर होगा वो मुझे ना मिले, तो आप सिंपल इस ऑप्शन को यहाँ से डिसेबल कर सकते हो। फिलहाल तो मैं सबके साथ ये यूज़ करना चाहूँगा, तो मैं सिंपल इसे यहाँ पे इनेबल करूँगा। अगर मैं यहाँ पे कोई भी स्पेलिंग गलत लिखूंगा तब भी मुझे यहाँ पे सजेशन मिलेगा, वो सजेशन हमें कौन देगा, स्पेल चेकर। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे ऑटो करेक्ट। ऑटो करेक्ट यहाँ पे क्या बता रहा है कि जो भी चीज़ें आपने पिछली दफ़ा टाइप किया था, अगर उसमें कोई भी गलती आपने की थी तो वो स्पेलिंग चेकर आपके पास ठीक कर रहा होता है वो चीज़ें। और इन फ्यूचर अगर आप सेम वर्ड को आगे रिपीट करते हो और आपने अगर उसे गलत लिखा तो गलत लिखने के बदले आपका जो ऑटो करेक्ट होता है उसे ऑटोमेटिक क्या कर लेगा, ठीक कर लेगा और उसे सही कर लेगा। तो ऑटो करेक्ट का काम क्या होता है कि जो भी पिछला वर्ड है उसे वापस अगर गलत लिखा जा रहा है तो उसे ठीक किया जाए। तो ये ऑप्शन अगर डिसेबल होगा तो ज़ाहिर बात है ये आपके आगे के जो वर्ड्स होंगे उसे वापस सजेशन और स्पेल चेकर के थ्रू ठीक कर रहे होते हैं, पर अगर आप चाहते हो कि नहीं वो खुद ब खुद ठीक हो जाए, पिछला जो भी वर्ड मैंने ठीक किया है वो उसे कॉपी करके ठीक हो जाए, तो आप ये ऑप्शन यहाँ से इनेबल कर सकते हो। बाकी यहाँ पे मज़ीद इसकी चीज़ें आ रहे हैं और ये रिलेटेड है इंटरनेट से, तो अगर माइक्रोसॉफ्ट लाइसेंस टर्म्स के हवाले से पढ़ना चाहते हो, माइक्रोसॉफ्ट सर्विसेज अग्रीमेंट के हवाले से, माइक्रोसॉफ्ट प्राइवेसी स्टेटमेंट के हवाले से, थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर एक्नॉलेज के हवाले से, और इवन फीडबैक आप यहाँ पे देना चाहो इस सॉफ्टवेयर के हवाले से, हेल्प लेना चाहो, तो ये चीज़ें भी आपको यहाँ पे दिए जा रहे हैं। पर उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे एडिट टैब भी समझ आ चुका होगा। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे एडिट टैब भी समझ आ चुका होगा और सिर्फ आपको यूज़ करना है इन शॉर्टकट कीज़ को, और इन शॉर्टकट कीज़ को भी एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कर लो। ऑप्शन को वैसे ही आपने यहाँ पे सीख लिया, बाकी इन ऑप्शंस को ट्राई करने के लिए आप इनके शॉर्टकट कीज़ को भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा, कुछ चीज़ें अगर डिसेबल होंगे तो सिर्फ आप ये याद रख लो, उनको इनेबल करने के लिए आपको सिलेक्शन करनी होती है। डिलीट डिसेबल है, सिलेक्शन कर लो, सारे ऑप्शन यहाँ पे इनेबल हो जाएंगे। तो जो ऑप्शन डिसेबल होंगे उनको इनेबल करने के लिए आपको सिलेक्शन करनी होगी। अच्छा, नेक्स्ट और लास्ट स्टेप आ रहा है व्यू के नाम से। व्यू के थ्रू आप जूम कर सकते हो, तो जूम इन, जूम इन के थ्रू सिर्फ ये बड़े हो रहे होते हैं और बड़े दिख रहे होते हैं, पर बड़े होते नहीं है। इसी तरह जूम आउट होता है, तो यहाँ पे क्लिक करने से आप जूम आउट कर सकते हो, ये जूम आउट कर ले। तो कंट्रोल के साथ व्हील अगर मैं घुमा रहा हूँ तो उसके थ्रू भी मैं जूम इन और जूम आउट कर सकता हूँ। और यहाँ पे आपको परसेंटेज दिख रहा होगा कि इस वक्त आपने कितने परसेंट जूम किया। अब इसे रिसेट करने के लिए व्यू पे क्लिक कर लो, जूम पे क्लिक कर लो, restore default zoom control plus zero इसका शॉर्टकट की है, क्लिक करोगे तो डिफ़ॉल्ट जूम कितने परसेंट होता है, हंड्रेड परसेंट। अच्छा, व्यू पे वापस क्लिक करेंगे, नेक्स्ट आ रहा है स्टेटस बार, अनचेक कर लो, स्टेटस बार गायब, तो नीचे जो स्टेटस बार आ रहा था वो गायब हो चुका है। अब वापस व्यू पे क्लिक कर लो, स्टेटस बार इनेबल कर सकते हो। और लास्ट ऑप्शन आ रहा है वर्ड रैप, यहाँ से भी वर्ड रैप को आप इनेबल कर सकते हो। वर्ड रैप का काम क्या था कि आप जो भी टाइप कर रहे हो वो अगर यहाँ पे आगे की तरफ निकल रहा है तो उसे नेक्स्ट लाइन में शिफ्ट करने के लिए आप ये चेक लगा लें। चेक अगर हटा लेंगे तो ये आगे की तरफ जा रहा है, चेक अगर लगा लेंगे तो ये ऑटोमेटिक विंडो ख़त्म, तो ये इंटर कर लेगा। तो ये थे सारे टूल्स यहाँ पे Notepad के। बाकी आप सेटिंग्स पे क्लिक कर लो तो यहाँ पे वही सेम चीज़ें आपके सामने आ रहे होंगे। ऊपर टाइटल बार पे डबल क्लिक करके आप इसे फुल स्क्रीन कर सकते हो, डबल क्लिक करके आप वापस जूम आउट कर सकते हो और रिस्टोर कर सकते हो, जो कि सेम काम यहाँ से भी हो रहा होता है। टूल्स हम यहाँ पे समझ चुके हैं। अब सिंपल हम यहाँ पे इसकी इनसाइड तीन और चार प्रोजेक्ट्स बनाते हैं।